कि किस तरह से शेयर कैपिटल को दिखाया जाता है और किस तरह से रिजर्व्स एंड सरप्लस को दिखाया जाता है। तो इसमें और भी क्या-क्या चीजें हो सकती हैं, हम वो आज आज की क्लास में पढ़ेंगे। और एक और इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं, मंडे से हमारी क्लासेस रेगुलर हो जाएंगी। इसका मतलब ये कि मंडे से हम लोग रोज मिलेंगे, मंडे ट्यूसडे, क्योंकि मंडे को मुझे उम्मीद है बुक्स आ जाएंगी और आपको डिस्पैच चालू हो चुका होगा मंडे को, तो प्रोबेबली एक दो दिन तक आ जाएगा। तब तक आपको मैं कुछ क्वेश्चंस डिजिटली होमवर्क में दे दूंगा, तो आप वो जब तक करेंगे तब तक किताबें पहुंच जाएंगी। ओके, तो यानी कि नेक्स्ट वीक से आप लोगों को क्या करना है, <clears throat> सब काम करना है। <clears throat> हाँ, तो भाई ये क्या हो रहा है नेकपाल? <clears throat> लोगों तो मेरे सर पे बता लगा रखा है तुमने। <clears throat> Sneha कह रहे हैं आपकी स्क्रीन ब्लैक है। स्नेहा, हम यही तो कर रहे होते हैं ना, थोड़ा सा हम भी आर एन डी करते रहते हैं, ठीक है। और <clears throat> वो क्यों नहीं दिखाई दे रहा भाई नेकपाल? आईपैड क्यों नहीं दिखाई दे रहा बच्चों को? आईपैड कैसे दिखाई देगा उनको? नेकपाल जी नहीं, दूसरे के कमेंट पता नहीं चलेंगे आपको। <clears throat> और हाँ, तो मैं एक काम करता हूं, तब तक आपको वैसे ओरली रिवाइज कराता हूं बैलेंस शीट को, जो हमने बैलेंस शीट डिस्कस की थी उसको ओरली थोड़ा रिवाइज करते हैं, ठीक है। <clears throat> आ, रितेश कह रहे हैं आप थोड़े कटे हुए दिख रहे हैं, बहुत छोटा दिख रहा है। आ, अभी तो भाई कुछ दिख ही नहीं रहा है, अभी तो बिल्कुल नॉर्मल है, हमने सिर्फ पर्दा लगा रखा है पीछे और कुछ नहीं कर रखा है, ठीक है। तो जैसे रोज आप मुझे देखते हो वैसे ही आप भी, भी। <clears throat> बस पीछे बैकग्राउंड अभी हमने ब्लैक कर रखी है। अच्छा, <clears throat> तो मैं आपसे कहना चाहता हूं कि देखो बैलेंस शीट में सबसे पहले जो लायबिलिटीज एंड इक्विटी साइड है, उस साइड में कौन सी आइटम आती है? उसमें हमारे पास आता है सबसे पहले शेयर होल्डर फंड्स और दूसरा आता है हमारे पास share application money pending allotments. इसमें हमने जब आपके साथ बात करी तो हमने कहा शेयर होल्डर फंड की भी दो आइटम हमने डिस्कस कर ली थी। वो कौन कौन सी है? शेयर होल्डर्स की पहली आइटम आपके पास है शेयर कैपिटल। शेयर कैपिटल में आप लोग क्या क्या प्रेजेंट करेंगे उसकी कुछ रिक्वायरमेंट्स थी। वो रिक्वायरमेंट्स क्या क्या थी? ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल आपको दिखानी पड़ेगी कि आपकी ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल कितनी है। ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल में आपको बताना पड़ेगा कि आपके पास कितना <clears throat> आम, क्या हो गया निकपाल? ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल में <clears throat> निकपाल ये सब पहले काम करके रखने चाहिए थे ना आपको, अब सुबह सुबह शुरू कर दिया आपने ये। ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल में आपको क्लास बतानी पड़ेगी, ये इक्विटी है कि प्रेफरेंस है या कोई और क्लास है हमारे पास। नंबर दो, आपको नंबर ऑफ शेयर्स बताने पड़ेंगे कि नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, दस हजार शेयर हैं, एक लाख शेयर हैं, कितने शेयर्स हैं। उनकी फेस वैल्यू बतानी पड़ेगी कि ये शेयर ऑफ रुपीस क्या है, फेस वैल्यू को नॉमिनल वैल्यू भी बोलते हैं। ये जरूरी है, आपकी बैलेंस शीट इसके बिना भी टैली हो जाएगी, बट आपको ये जरूर प्रेजेंट करना है। इसके अलावा आपको बताना है इश्यूड कैपिटल कितनी है, सब्सक्राइब्ड कैपिटल कितनी है और पेड अप शेयर कैपिटल कितनी है। तो इसके लिए आप लोग अपने पास जो इंफॉर्मेशन शो करते हैं वो आप कैसे शो करते हैं कि भाई इसके अंदर हमारे पास इतने शेयर्स ऑफ इतने equity shares of rupees ten each, इतना कॉल्ड अप, हम इस तरह से उसको प्रेजेंट करते हैं। फिर उसमें से माइनस कर देते हैं कॉल्स इन एरियर्स, तो जो बैलेंस निकल आता है उसे हम क्या बोल देते हैं, बैलेंस इज योर <clears throat> जो पेड अप अमाउंट है उसको हम बोल देते हैं हमारा बैलेंस अमाउंट है। ये आपका एक बेसिक प्रेजेंटेशन है। कुछ डिस्क्लोजर भी बहुत जरूरी है, हमें बताना पड़ेगा हमारे पास जो इक्विटी शेयर्स हैं अगर वो नॉन कैश कंसिडरेशन में इशू हुए हैं तो आपको ये रिपोर्ट करना जरूरी है। नॉन कैश कंसिडरेशन का मतलब होता है जिसमें आपने कंसिडरेशन तो ली है लेकिन वो कैश नहीं है, जैसे लैंड ली है, बिल्डिंग ली है, कोई और चीज खरीदी ले उसके बदले में शेयर्स दिए हैं। इसके अलावा हमें अपने पास जो प्रेजेंट करना पड़ता है दैट इज बेसिकली जो डिस्क्लोजर करना पड़ता है वो ये कि अगर आपने शेयर्स विदाउट कंसिडरेशन इशू कर रखे हैं, मतलब बोनस शेयर इशू कर रखे हैं, फ्री में शेयर इशू कर रखे हैं, दैट इज बेसिकली कॉल्ड कि हमको वो भी डिस्क्लोजर करना जरूरी होता है। That is also the requirement to be disclosed. इसके अलावा हमें अपने पास जो शेयर कैपिटल के बारे में बताना पड़ता है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि जिन शेयर होल्डर्स के पास मोर देन फाइव परसेंट शेयर्स हैं मुझे उनकी लिस्ट देनी पड़ती है, उनके नाम बताने पड़ते हैं, वो कितने शेयर होल्ड करते हैं मुझे ये बताना पड़ता है, मुझे अपने शेयर्स के राइट्स बताने पड़ते हैं, उनकी प्रेफरेंसेस बतानी पड़ती हैं, उनकी ऑब्लिगेशंस बतानी पड़ती हैं, ये सब और भी डिस्क्लोजर होते हैं। तो शेयर कैपिटल पर आप इस डिस्क्लोजर को हमेशा इस प्रकार से करेंगे। फॉलोड बाय दैट अगली आइटम मैंने आपको बताई थी वो थी रिजर्व्स एंड सरप्लस। तो जो रिजर्व्स एंड सरप्लस हैं हमने उसके बारे में भी बात करी थी कि रिजर्व एंड सरप्लस बड़े तरह के होते हैं, फ्री रिजर्व्स होते हैं, नॉन फ्री रिजर्व होते हैं, स्पेसिफिक रिजर्व भी बोलते हैं उनको।
उनमें भी कैपिटल रिजर्व होता है, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व होता है, डिबेंचर रिडम्पशन रिजर्व होता है, सिक्योरिटी प्रीमियम होता है, रिवैल्यूएशन रिजर्व होता है, और भी स्पेसिफिक रिजर्व होते हैं। Employees stock option plan reserve होता है जिसको आप ईसॉप रिजर्व भी बोलते हैं। और एक और भी आइटम होती है रिटेन्ड अर्निंग्स। रिटेन्ड अर्निंग्स को ही खाली आप सरप्लस भी बोलते हैं, इसी को आप पीएनएल का बैलेंस भी बोलते हैं, इसी को आप पीएनएल का अप्रोप्रिएशन का बैलेंस भी बोलते हैं। वो जमाने के साथ साथ चीज नाम बदलते गए, कभी इसका नाम पीएनएल अप्रोप्रिएशन का बैलेंस था तो कभी इसका नाम पीएनएल का बैलेंस हो गया, कभी इसका नाम सरप्लस हो गया तो कभी इसका नाम रिटेन्ड अर्निंग्स या रिटेन्ड सरप्लस हो गया। ये पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है। अगर मान लो हमारी कंपनी में लॉस है तो रिटेन्ड अर्निंग नेगेटिव में भी आ सकता है। ऐसे ही और भी दो फ्री रिजर्व मैंने आपको बताए थे, जनरल रिजर्व भी फ्री रिजर्व होता है, डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व भी फ्री होता है। और भी एक आपको जनरल नॉलेज के लिए बातें बताई थी, कौन कौन से वर्कमैन के बड़े सारे फंड्स बताए थे, क्या क्या होते हैं। अगेन वो हमारे लिए बहुत रेलेवेंट नहीं है, इसलिए मैं उसकी दोबारा डिस्कशन नहीं कर रहा। फिर मैंने आपको बताया <clears throat> कि इसके बाद एक थर्ड आइटम होती है। अभी रदर आज वहां से शुरू करना था हमने, जो थर्ड आइटम है वहां से आज हमने शुरू करना था। वो थर्ड आइटम कौन सी है? Money received against share warrant. अब पहला क्वेश्चन उठता है कि सर शेयर वारंट ही क्या होते हैं? शेयर वारंट एक ऐसे बियरर इंस्ट्रूमेंट्स हैं, इवन नॉन बियरर भी हो सकते हैं, ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिनके बदले में कंपनी बाउंड है to issue shares in the future. तुम इसको ऐसे समझ लो कि तुम्हें मैं सिंपल तरीके से बता रहा हूं, बाकी लॉ वाले सर बताएंगे। तो मैं आपको एक सिंपल तरीके से बताना चाहता हूं कि <clears throat> किसी कंपनी के अंदर मैं आपको बल्कि ऑफर दे रहा हूं, मुझे बताना आप में से कोई बच्चे अगर लेना चाहें तो। <clears throat> मैं ये कहना चाहता हूं, क्या आप मेरी कंपनी को पैसा देना चाहेंगे, बदले में मैं आपको शेयर दूंगा, अभी नहीं दूंगा, मैं आपको पांच साल बाद शेयर दूंगा। आप में से कोई बच्चे अगर मान लो एग्री करते हैं तो मुझे बताइए। <clears throat> मैं आपसे कह रहा हूं, करीना ने मना कर दिया, वेदांत कह रहा है मैं कैसी बात कर रहे हो, पैसे आपको अभी दे दें, शेयर आप बाद में दोगे, ये कैसी बात हुई भला? यही तो बात हुई। मैं आपसे कह रहा हूं पैसा आज दे दो, शेयर आपको दो साल बाद दूंगा, पांच साल बाद दूंगा, और आप तब भी बाय करेंगे। पता क्यों? जैसे अंबानी जी ने किया, मानते पता क्या किया अंबानी जी ने? <clears throat> अंबानी जी ने कहा कि ऐसा है कि हमें पैसा, भाई उनका एक शेयर कितने रुपए का, जरा मुझे बताओ, हम ट्राई करते हैं, आज के हिसाब से बात करते हैं। गार्गी ध्यान से सुनना मेरी बात को। पहले तो गार्गी को लग रहा है कि गारंटी हो तो हम दे देंगे।
गार्गी एक मिनट के लिए छोड़ देते हैं ये चर्चा, पहले मुझे ये बताओ, मेरे पास बिल्कुल गारंटी है, पूरी गारंटी है, ठीक है Gargi, there is no problem of guarantee. Will you give me the money and I will give you shares after five year, will you agree to it? There is a full guarantee. भाई आपने सौ रुपए दिए हैं, मैं आपको सौ रुपए के शेयर पांच साल बाद दूंगा, शेयर पे आपको ब्याज मिलना नहीं, और मैं आपसे कह रहा हूं कि पांच साल बाद दूंगा तो पांच साल तक मैं ब्याज भी नहीं दूंगा, पांच साल तक डिविडेंड भी नहीं दूंगा, because you are not share holder, you are not going to get any return. Even if there is guarantee, will you buy it? The answer is no. आप बोलोगे हम पागल थोड़े ना हैं कि हम पांच साल बाद शेयर लेंगे, पैसे अभी दे डालें और पांच साल बाद आपसे शेयर मिलेंगे, और इस पांच साल में क्या मिलेगा? कुछ भी नहीं, ना कोई ब्याज मिल रहा है, ना कोई डिविडेंड मिल रहा है, फिर भी लोग खरीदते हैं, तो क्या कारण है? तो मैं बताता हूं इसका क्या कारण है, ध्यान से सुनना उसको। अंबानी जी की कंपनी का एग्जाम्पल ले रहा हूं मैं, ठीक है, <clears throat> एग्जाम उसमें <clears throat> पर अभी भी देखो डांट खाने वाले बच्चे हैं। शौर्य कह रहे हैं सर पांच साल बाद स्टॉक की वैल्यू हाईली एप्रिशिएट हो जाएगी, तो जब एप्रिशिएट हो जाएगी तो इन्वेस्ट करना लॉजिकल है। शौर्य, <clears throat> तो तुम मुझे क्यों पैसा दे रहे हो? तुम स्टॉक मार्केट में पैसा लगा दो और पांच साल पड़ा रहने दो, तब भी तो एप्रिशिएट होगा, इस दौरान तुम डिविडेंड भी कमाओगे। ट्राई टू अंडरस्टैंड कि तुम कल को दूसरों के इन्वेस्टर हो। You have to understand कि benefit what you are saying is available in the shares also. Why you are saying कि हाँ ठीक है शेयर पांच साल बाद लेंगे? अब बताओ शौर्य, अब तुम अगर मान लो तुम तो पैसा देने के लिए ही तैयार बैठे हो, तो देयर इज नो रैशनल। अब जो रैशनल है मैं बताने जा रहा हूं, जिसको तुम सुन नहीं रहे, तुम्हें लग रहा है कि नहीं नहीं पांच साल में बढ़ जाएगा, कुछ नहीं होगा। वेदांत की भी यही शौर्य की समस्या थी। तो आई होप आप दोनों का आंसर मिल गया। अगर आपको ऐसी बात है तो आप दे दो अंबानी जी को तीन हजार रुपए का शेयर है, उन्हें बोलो पैसे ले लो, शेयर पांच साल बाद देना। अरे भाई तुम्हें क्या मिल रहा है? ना डिविडेंड मिल रहा है, ना लिक्विडिटी मिल रही है। यही शेयर में पैसा लगाओगे, डिविडेंड भी कमाओगे, जब मर्जी बेचो, तुम्हारे पास राइट रहेगा। वारंट में तुम्हें क्या मिल रहा है? कुछ भी नहीं। इसलिए बात को समझेंगे, ठीक है। अब अंबानी जी क्या करते हैं, क्योंकि लोग तो खरीदेंगे नहीं, शौर्य और वेदांत जैसे तो दो चार लोग होंगे ना जो खरीदने के लिए तैयार होंगे, वरना तो कोई नहीं खरीदेगा। तो अंबानी जी बोलेंगे जो शेयर आज तीन हजार रुपए का है, मैं आपको आज ही वो ढाई हजार रुपए का ऑफर करता हूं, पर शेयर बाद में मिलेंगे। Now this becomes the reason to buy warrant, यानी कि वो जो मार्केट में शेयर का प्राइस होता है उससे सस्ते भाव पर आते हैं। जब उसके सस्ते भाव पर आते हैं तो नाउ इट मेक सेंस कि भाई अब एक बात बताओ, <clears throat> मान लो वेदांत और शौर्य जो हैं ये आज ही खरीदेंगे स्टॉक मार्केट से, तो बताओ इन्हें कितने का शेयर मिलेगा? फटाफट से बताओ। अगर ये आज स्टॉक मार्केट से शेयर लेंगे तो उन्हें तीन हजार रुपए का मिलेगा, पर अगर ये कंपनी से वारंट ले लेंगे तो इन्हें कितने का मिलेगा? ढाई हजार रुपए का मिलेगा। है वारंट भी अल्टीमेटली शेयर बनने वाला, बस फर्क इतना है सस्ता तो मिला है पर एक नुकसान भी हो रहा है। बताओ क्या नुकसान है? पांच सौ रुपए सस्ता तो मिल रहा है, नुकसान क्या है भाई? नुकसान यह है कि भाई पांच साल तक आपको कोई डिविडेंड नहीं मिलेगा, पांच साल तक कोई डिविडेंड नहीं मिलेगा। बट यदि आपकी भावना यही है कि भाई ये पांच सौ रुपए इतना सफिशिएंट है कि डिविडेंड को हम बाईपास कर सकते हैं, तो आप बोलेंगे ठीक है, it is better to buy warrants. You are understanding my point? इसका मतलब there will be a point. अच्छा, अगर अंबानी जी कहेंगे सर मैं आपको वारंट दे रहा हूं दो हजार नौ सौ पचास रुपए का, तो लोग बोलेंगे नहीं नहीं ये गलत है भाई, प-, पचास रुपए डिविडेंड इससे ज्यादा मिल जाएगा। You are understanding? There will be a break even point. Okay, it's, it's not like this कि एक रुपया सस्ता होगा तो भी लोग वारंट को बाय कर लेंगे। There is a break even point. At a point people will find warrants to be lucrative. उन्हें लालच आएगा उसके अंदर कि हाँ ये खरीद सकते हैं, और जब उनको लालच आएगा उसमें वारंट में ले लेंगे और उन्हें बाद में शेयर्स मिलेंगे। तो ये था एक बेसिक वारंट का पॉइंट। अब ये वारंट क्या है? क्योंकि पांच साल तक शेयर नहीं बनेंगे तो पांच साल तक इन्हें कोई नाम देना पड़ेगा। क्या नाम दे? इनको नाम दे दिया वारंट। मैं कह सकता हूं वारंट माने तो अंडा, ठीक है ना, मुर्गी का जैसे अंडा। तो यानी कि ये बन जाएगा शेयर, पर अभी नहीं है शेयर। तो जब तक वो बन नहीं जाता चिकन क्या है वो बेसिकली वो है एग। वैसे ही मैंने कहा जब तक बन नहीं जाता है शेयर तब तक वो क्या है, फटाफट से बताओ, तब तक उसका नाम है शेयर वारंट। तब तक क्या नाम है उसका? Share warrant. तो शेयर वारंट अगर कोई कंपनी इश्यू करती है तो दीज आर दोज इंस्ट्रूमेंट्स, ये वो इंस्ट्रूमेंट्स हैं जो बाद में शेयर के रूप में परिवर्तित हो जाएंगे, कंपनी इनके शेयर्स दे देगी। अब मुझे ये बताओ इसे बैलेंस शीट में कहां लिखेंगे? अब सवाल तो ये उठता है कि बैलेंस शीट में क्या लिखेंगे। प्रगति ने कहा सर बैलेंस शीट में तो इसे लायबिलिटी में लिखेंगे, वेदांत ने भी कहा लायबिलिटी में लिखेंगे। कमाल की बात है, सबके सब बच्चे इसे बोल रहे हैं लायबिलिटी में लिखेंगे। तो मुझे आपको पहले तो ना एक दो बातें बतानी पड़ेंगी और भी। <clears throat> वेरी गुड, अंशिका ने कहा सर ये लायबिलिटी नहीं है। <clears throat> रितेश ऐसा तो हो नहीं सकता है, फिर भी अब रितेश एक काम करेंगे। <clears throat> आ, वो, वो रितेश कह रहा है हम फोन कर रहे हैं उठा नहीं रहे हैं, वो फोन उठाते हैं ऐसा नहीं है। आप अभी अगर अभी भी कर रहे हैं तो वो फोन आपके पास, वो अगर मिस्ड कॉल में भी है तो कॉल आ जाएगी, ठीक है। <clears throat> आ, आप अभी भी करेंगे तो आपको हमारी टीम उठाएगी। आप कमाल की बात कर रहे हैं, कुछ भी कहते चले चले जाते हैं कि हाँ कोई फोन नहीं उठा रहा है। अच्छा <clears throat> हाँ तो तुम फोन करो मेरे बच्चे, मेरी class is not the helpline. Phone कर लो, मेरे टेक्निकल टीम बैठी है, अभी भी खाली बैठी है, आप बोलो तो उनको कॉल करो। मुझे फटाफट से ये बताओ, <clears throat> आप सबने कहा सर ये लायबिलिटी है, <clears throat> जरा फटाफट से बताओ क्या आपको मालूम है लायबिलिटी की डेफिनेशन क्या होती है या लायबिलिटी के गुण क्या होते हैं? फटाफट से बताओ लायबिलिटी के गुण क्या होते हैं। आप बोलते हैं ये लायबिलिटी है, लायबिलिटी है, लायबिलिटी के गुण क्या होते हैं? <clears throat> लायबिलिटी के गुणों में नंबर वन, <clears throat> पहला गुण कौन सा होता है? ये एक प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है, ये एक प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है। प्रेजेंट ऑब्लिगेशन का मतलब क्या है? प्रेजेंट का मतलब है आज, ऑब्लिगेशन का मतलब आज का जिम्मा, <clears throat> यानी ये जिम्मेवारी आ चुकी है। क्या ये वर्ड फ्यूचर लिखा है कि प्रेजेंट लिखा है? यानी ये आज जिम्मा आ चुका है। इसका मतलब ये कि ये वो है कि जब आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आ चुकी है। वैसे ये जिम्मा कितना होता है? हंड्रेड परसेंट आ चुका है कि उससे कम आ गया है तो भी चलेगा। तो हम बोलते हैं कि भाई मोर देन पचास परसेंट आ चुका है। अगर ये जिम्मा मोर देन पचास परसेंट आ चुका है तो ये प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है। तो पहले तो लायबिलिटी का मतलब समझो। नंबर दो, जिसके अंदर <clears throat> आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज होगा, जिसमें आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज होगा। मुझे फटाफट से बताओ रिसोर्सेज का मतलब क्या होता है? रिसोर्सेज का मतलब है एसेट्स, जिसमें आपकी जेब से कुछ जाएगा, जिसमें आपकी जेब से कुछ जाएगा। और तीसरा, विच कैन बी मेजर्ड।
रिलायबली, जिसको आप मेजर कर सकते हो, जिसका आप अमाउंट कैलकुलेट कर सकते हो, अमाउंट कैलकुलेट कर सकते हो। अब सारे बच्चे मुझे बताओ, <clears throat> जब अंबानी जी ने पैसा लिया रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड, तो उन्होंने एंट्री क्या डाली? उन्होंने आपसे जब पैसा लिया तो बताना वारंट अंबानी जी ने कितने के इशू किए थे? <clears throat> अंबानी जी ने वारंट कितने के इशू किए थे? ढाई हजार रुपए के। क्या इसके बदले में शेयर कैपिटल दे दी थी? क्या वो शेयर कैपिटल दे दी थी? The answer is no. उन्होंने क्या दिए थे? Share warrant. उन्होंने क्या दे दिए थे उसके बदले में? Share warrant. अब सारे बच्चे मुझे बताओ, ये शेयर वारंट का क्रेडिट बैलेंस है। एक बच्चा बार-बार कह रहा है शेयर वारंट एसेट्स हैं, तो भाई बताओ जिस बच्चे का कहना था ये एसेट है, उनको तो अब कोई दिक्कत नहीं है ना कि एसेट नहीं है, इसका मतलब ये एसेट तो हो ही नहीं सकता है। <clears throat> तो शेयर वारंट, हाँ दिलप्रीत, यानी ये है क्रेडिट का। तो अब मुझे ये बताओ क्या ये लायबिलिटी है? क्वेश्चन ये है क्या ये लायबिलिटी है? तो लायबिलिटी होने के लिए बताओ जरा फटाफट से, पहला जिम्मा क्या लिखा हुआ है? <clears throat> पहला जिम्मा क्या लिखा हुआ है? Present obligation. क्या कंपनी को शेयर वारंट में कोई जिम्मेवारी दी गई है जो उसे पक्का निभानी होगी? हाँ, उसका जिम्मा है। फटाफट से बताओ किस बात का जिम्मा है, जल्दी से बताओ। <clears throat> ऑब्लिगेशन है to issue shares, share issue करने पड़ेंगे, जिम्मा तो है, पहली कंडीशन पूरी हो गई। क्या आप इसको मेजर कर सकते हैं? फटाफट से बताओ, क्या आप इसको मेजर कर सकते हैं? आपने कितने शेयर देने हैं, कितने रुपए वाले हैं, क्या आप इसको मेजर कर सकते हैं? मैं तीसरी कंडीशन की बात कर रहा हूं, क्या आप इसको मेजर कर सकते हैं? हाँ, यस। क्या इसमें आउटफ्लो ऑफ रिसोर्स होगा? क्या कंपनी की जेब से एसेट्स जाएंगे? <clears throat> क्या कंपनी की जेब से नगद नारायण जाएगा, कैश जाएगा, बैंक जाएगा, कोई बिल्डिंग देनी पड़ेगी? फटाफट से बताओ, क्या कंपनी को कुछ देना पड़ेगा? नहीं। दो कंडीशन पार हो गई, तीसरी फेल हो गई। क्या ये लायबिलिटी है? The answer is no, therefore not liability. और अगर ये लायबिलिटी नहीं है तो मुझे फटाफट से बताओ फिर ये कहां जाएगा? है तो क्रेडिट, तो भाई क्रेडिट के आइटम है, अगर ये लायबिलिटी नहीं है तो फिर ये कहां जाएगा? ये जाएगा इक्विटी।
अब ये इक्विटी में कहां जाएगा? अब ये इक्विटी में कहां जाएगा? तो इक्विटी के अंदर ये जाएगा शेयर होल्डर फंड की थर्ड आइटम। मुझे फटाफट से बताओ शेयर होल्डर फंड की थर्ड आइटम कौन सी है? <clears throat> जो आपके शेयर होल्डर फंड की थर्ड आइटम है, फटाफट से चेक करो वो कौन सी है। बैलेंस शीट में लिखा हुआ है आपने, शेयर कैपिटल के बाद रिजर्व एंड सरप्लस के बाद मनी अगेंस्ट शेयर वारंट। क्या आपको समझ में आ गई बात? तो आपको अगर पूछा जाए कभी भी मनी रिसीव्ड अगेंस्ट वारंट, तो क्या ये लायबिलिटी में आएगा कि नहीं? ये लायबिलिटी में नहीं आएगा। रटा है कि आपको समझ में आ रही है, लायबिलिटी में क्यों नहीं आएगा? Please give me the answer. मैंने इतना बोला, अब आप बताओ लायबिलिटी में क्यों नहीं आएगा? <clears throat> क्योंकि it fails the definition of liability. ये लायबिलिटी की डेफिनेशन क्या कर जाता है? फेल कर जाता है। ओके, क्योंकि इसमें आउटफ्लो ऑफ रिसोर्स नहीं है। अच्छा, इसी से कनेक्टेड एक और भी क्वेश्चन आ जाता है। <clears throat> ये भी तो हमने अपने पास समझा था ना। <clears throat> अरे ये क्या हुआ? <clears throat> मैंने आपसे कहा मान लो हमने शेयर एम्प्लॉइज स्टॉक ऑप्शन दिए, इसॉप्स। मुझे फटाफट से बताओ जो इसॉप्स है ये हमारी लायबिलिटी है कि नहीं है? क्या इसॉप लायबिलिटी है कि नहीं है? <clears throat> आ, पर फ्यूचर में तो एसेट डिक्रीज होंगे। आ, बच्चे ने कहा है सर कंपनी शेयर इशू करेगी तो फ्यूचर में एसेट्स कम होंगे। नहीं बेटा, जब शेयर इशू करेंगे तो एंट्री क्या बनेगी? Share warrant account debit to share capital. Balance sheet के एसेट को तो फर्क ही नहीं पड़ रहा उससे। ओके, और फिर शेयर बन गए तो शेयर ही बने रहेंगे। अब आप बोलेंगे सर कि वो हम बाद में कभी तो रीपे करेंगे, तो आप कभी तो रीपे करेंगे, उसकी ऑब्लिगेशन ही नहीं है आपकी, वो कंडीशन फेल हो गई। ओके, <clears throat> तो मुझे बताओ फटाफट से, जो इसॉप्स होते हैं, जल्दी से बताएंगे, जो इसॉप्स होते हैं क्या ये इसॉप्स में भी आउटफ्लो ऑफ रिसोर्स होता है? क्या इसॉप में भी आउटफ्लो ऑफ रिसोर्स होता है? The answer is no. अगर इसमें आउटफ्लो ऑफ रिसोर्स नहीं है तो इसका मतलब क्या हो गया? फटाफट से बताओ। It is also not a liability. मुझे फटाफट से बताओ, आप इसॉप का जो रिजर्व था ये कहां शो करते थे?
इसॉप का रिजर्व कहां शो करते थे? रिजर्व एंड सरप्लस में। इसे भी आप कहां शो करते थे? रिजर्व एंड सरप्लस में। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये बात ध्यान रहेगी और आप उसको अकॉर्डिंगली चलेंगे। मुझे फटाफट से बताओ, आपको यहां तक बात पता चल गई कि शेयर कैपिटल क्या है, आपको यह भी पता चल गई कि रिजर्व एंड सरप्लस क्या है, और यह भी पता चल गया money received against share warrant क्या है। अब एक और आइटम आती है, शेयर एप्लीकेशन पेंडिंग अलॉटमेंट। पहले तो ये बताओ इसका मीनिंग क्या है। Share application pending allotment, company के जो शेयर जा रहे हैं वो तो शेयर का रिसोर्स नहीं मानेंगे। शिवांग, रिसोर्स मतलब एसेट्स, शेयर जो जा रहे हैं they are not assets. Okay Shivang, chartered accountant बनना है आपने। बैंक अकाउंट जो आपके एसेट साइड होती है ना वो क्रेडिट होनी चाहिए, तो वो थोड़ा ना क्रेडिट हो रही है। अच्छा, <clears throat> शेयर एप्लीकेशन पेंडिंग अलॉटमेंट, फटाफट से बताओ ये क्या चीज है। <clears throat> पैसा रिसीव कर लिया पर हमने अब अभी तक उनको <clears throat> शेयर्स इशू नहीं किए, हमने अभी तक शेयर इशू ही नहीं किए। मुझे ये बताओ, वारंट में आपने उन्हें कहा था हम पांच साल बाद देंगे, इनमें ये नहीं बोला पांच साल बाद देंगे, टेम्परेरीली आपने कहा। वैसे आमतौर पे कितने दिनों में शेयर अलॉट होते हैं? 120 डेज में। तो 120 दिनों तक पैसा आपने ले रखा है पर शेयर आपने अभी देने बाकी हैं। Does it qualifies the condition of liability? Please tell me. क्या ये लायबिलिटी की कंडीशन पार कर रहा है? क्या शेयर <clears throat> तो फिर से एक बार शिवांग आपको मैं एंट्री पूछ रहा हूं, जो आप एंट्री बनाते हैं वो एंट्री बताओ क्या बनती है। <clears throat> जब आप शेयर के लिए एप्लीकेशन का पैसा लेते हैं तो एंट्री बनती है bank account debit to share application. ये कहां जाएगी? बैलेंस शीट में जाएगी। लेटर ऑन <clears throat> आपने शेयर एप्लीकेशन को शेयर इशू कर दिए, तो मुझे शिवांग फटाफट से बताओ, जब आप शेयर इशू करेंगे तो आप एंट्री क्या लिखेंगे? टू शेयर कैपिटल। तो क्या Shivang share capital is your asset? फटाफट से बताओ <clears throat> शिवांग, जब आप share application account debit to capital लिखोगे तो this is not your assets, तो therefore there is no outflow of resources. भाई लायबिलिटी तो ये तब बनती ना अगर आउटफ्लो होता है, इसमें वो कंडीशन तो फेल हो गई, नो आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज। तो इसका मतलब क्या हो गया कि आपके पास जो शेयर एप्लीकेशन है, क्या ये लायबिलिटी है? फटाफट से बताओ, जिसको हमने बाद में शेयर देने हैं, क्या ये लायबिलिटी है? The answer is not liability, ये भी लायबिलिटी नहीं है। और अगर लायबिलिटी नहीं है तो फटाफट से बताओ ये क्या है? ये इक्विटी है। अगर ये इक्विटी है तो कहां जाएगी?
ये इक्विटी में जाएगी। फटाफट से मुझे बताओ इक्विटी में कहां पर जाएगी। इसका नाम है share application money pending allotment, यानी इसको हम बोलेंगे share application money pending allotment. ये हमारी एप्लीकेशन मनी में जाएगी। This is your pending allotment, ये वहां जाएगी। अब एक बात आप में से कुछ बच्चों ने पूछी नहीं, जो पूछ सकते थे वो क्या पॉइंट था? वो ये पूछ सकते थे कि सर अगर मान लो शेयर एप्लीकेशन मनी ली है और वो फालतू पैसा आ गया है तो what will happen to that money? अगर मान लो हमने शेयर इशू कर दिए और हमने पैसा ज्यादा ले लिया, एप्लीकेशन मनी का पैसा ज्यादा ले लिया, तो हम क्या करेंगे? हम रिफंड करेंगे। अगर हम रिफंड करने वाले हैं तो कैसे रिफंड होगा, फटाफट से बताओ। अगर हम रिफंड करने वाले हैं तो कैसे रिफंड होगा? <clears throat> तो रिफंड होगा नगद पैसे दे करके। क्या ये लायबिलिटी की कंडीशन पार, पार कर रही है? अगर शेयर एप्लीकेशन मनी रिफंडेबल है तो रिफंडेबल है तो क्या ये लायबिलिटी है? द आंसर इज यस, ये लायबिलिटी है। इसका मतलब शेयर एप्लीकेशन के आगे दो वर्ड बड़े इंपॉर्टेंट हैं, share application money pending allotment है या शेयर एप्लीकेशन मनी रिफंडेबल है। तो आई होप अब आप इसके साथ ही इस बात को भी समझ चुके हैं। <clears throat> मुझे फटाफट से बताओ ये वर्ड की क्या इंपॉर्टेंस समझ गए आप? Pending allotment, share application money pending allotment. और अगर मान लीजिए ये शेयर एप्लीकेशन मनी आपकी रिफंडेबल हो, मान लो ये रिफंडेबल हो, तो ये कहां जाएगी? तो ये जाएगी अदर करंट लायबिलिटी में। इसका मतलब यही शेयर एप्लीकेशन मनी अगर रिफंडेबल है तो अदर करंट लायबिलिटी में आएगी। जब आप अपने साथ देखोगे ना, बैलेंस शीट मेरे साथ बनाओगे तो आप यहां पर पाओगे, ये देखो <clears throat> अदर करंट लायबिलिटी में क्या आ रहा है, शेयर एप्लीकेशन मनी जो रिफंडेबल है। तो आई होप आपको मेरी बात अब समझ में आ गई है। आपने रटना नहीं है किसी भी चीज को, समझ लेना है कि कॉन्सेप्ट क्या कहता है। शेयर एप्लीकेशन मनी रिफंडेबल है, पैसा जाएगा, पैसा जाएगा तो लायबिलिटी है, लायबिलिटी है तो इक्विटी में तो आएगी नहीं, लायबिलिटी में जाएगी। और अगर ये पेंडिंग अलॉटमेंट है तो आपने शेयर देने हैं, शेयर देने हैं, आपका बैंक नहीं है, वो वो आपकी लायबिलिटी नहीं है, वो इक्विटी में जाएगी। और इक्विटी में जाएगी तो उसकी जगह बनी हुई है, हम वहीं पर शो करेंगे। आई होप आप अपने पास कॉन्सेप्चुअली लेकर अपने आप को चलेंगे, केवल रटेंगे नहीं। अच्छा, इन चीजों को समझने का एक और तरीका भी है। <clears throat> कुछ बच्चे इस तरह भी करते हैं, <clears throat> I don't know आप में से कितने बच्चे, वो आपका, मेरे को लगता है कि वो कहीं ना कहीं आपको एक घटिया आदमी बनाएंगे। <clears throat> वो ना पहला पहला वर्ड याद कर लेते हैं। <clears throat> वो कहते हैं अच्छा इसका एस ले लो, इसका आर ले लो, इसका एम ले लो, और एक वर्ड बना लेंगे। बोलेंगे कि हमने एक वर्ड बना लिया एस आर एम, फिर वो इसका एक वर्ड उठा लेंगे एस, फिर इसका एक वर्ड उठा लेंगे L D O L, L D O L वगैरह वगैरह, और फिर वो इसको रटते रहेंगे, कहेंगे भाई ये हो गई बैलेंस शीट, हो गई बैलेंस शीट। मुझे ईमानदारी से बताओ, क्या ये तरीके से आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनेंगे? क्या आप बोले S R M, S for S for share application money, R R R R for, अब पता चला आर में आगे कंफ्यूज हो गए। <laughs> तो मेरा ये कहना है लॉजिक को पकड़ो, शायद वो ज्यादा आसान है। तुम्हें खुद ही अब तक क्या इसमें कुछ रटने की आवश्यकता लग रही है? कोई शेयर में सब आपका सबसे पहले शेयर होल्डर फंड आएंगे, शेयर कैपिटल आएगी, रिजर्व आएगा और मनी रिसीव्ड अगेंस्ट वारंट आएगा, फिर शेयर एप्लीकेशन मनी आएगी। क्या भीतर से ही आवाज नहीं आ रही? Share application money, pending allotment, क्योंकि रिफंडेबल होते ही कुछ और हो जाएगा, तो पेंडिंग अलॉटमेंट भीतर से अपने आप आएगा। You don't need to learn it. कितना इंपॉर्टेंट वर्ड हो गया pending allotment. Okay, that makes it liability और that makes it equity. Okay, ये हमारे पास एक आइटम है। <clears throat> लायबिलिटी की प्रेजेंट ऑब्लिगेशन की कंडीशन को बता दो। <clears throat> हाँ, शौर्य ने कहा, अच्छा शौर्य, क्या अब मैं तुम्हारे साथ मजाक भी कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं? थोड़े बहुत मजाक कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं? <clears throat> हाँ, शौर्य कह रहा हाँ। मैं आप सबको एक खुशखबरी देना चाहता हूं, शौर्य की शादी पक्की हो गई है। <clears throat> शौर्य की शादी पक्की हो गई है, पक्की हो, अभी शादी हुई नहीं है, पक्की हो गई है। ठीक है, कल ही शौर्य ने रिंग सेरेमनी कर ली है, अब पक्का हो गया उसका हिसाब किताब। मुझे ये बताओ, <clears throat> क्या शौर्य पे कोई जिम्मेवारी आई है कि नहीं आई है? <laughs> फटाफट से बताओ, क्या शौर्य पे कोई जिम्मे, शौर्य तुम भी बता सकते हो कि तुम्हारे पे कोई जिम्मेवारी आई है कि नहीं आई है? रिंग फटाफट पहन तो ली तुमने, वो शौर्य कह रहा मेरे पे कोई जिम्मेवारी नहीं आई, और रिंग पहन ली ना, ये यही जिम्मेवारी है जो तुमने रिंग पहन डाली है। अब अपनी पत्नी का पूरा ख्याल रखना है। अब तुम्हारा क्रेडिट कार्ड तुम्हारा क्रेडिट कार्ड नहीं है, अब वो क्रेडिट कार्ड तुम्हारी पत्नी का भी है। ओके, वो तुम्हारा कार्ड लेकर पत्नी शॉपिंग करने जा सकती है, तुम्हारा दिल धुक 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 करता रहेगा पीछे। ओके शौर्य, क्या ये अभी जिन बच्चों की शादी तय नहीं हुई है उनके लिए भी ऑब्लिगेशन है कि अभी नहीं है? उनके लिए भी ये चिंता की बात है कि नहीं? उन पर भी ये जिम्मेवारी आई है कि नहीं आई है? नहीं आई है। हालाँकि उनको अभी भी चांस तो पूरा है, क्या मैं ठीक कह रहा हूं? उन्हें दिख रहा है भविष्य में कहीं ना कहीं होता हुआ, लेकिन अभी वो ऑब्लिगेशन आई नहीं है। अच्छा, एक व्यक्ति की शादी हो ही गई, अब उसकी शादी हो गई तो उसके ऊपर तो जिम्मेवारी आ गई है। मैंने तीन स्टेजेस बताई हैं। जब शादी तय नहीं हुई थी तो उसे बोलते हैं फ्यूचर ऑब्लिगेशन। जब शादी तय नहीं हुई थी तो ये फ्यूचर ऑब्लिगेशन है। तो मुझे सारे आप बच्चे बताओ, शादी आप लोगों के लिए क्या है? फ्यूचर ऑब्लिगेशन है। ओके, शादी आप लोगों के लिए क्या है? फ्यूचर ऑब्लिगेशन है। और जिसने अंगूठी पहन डाली उसका मोर देन 50% चांस हो गया कि भाई उसकी शादी तो अब लगभग पक्की हो ही गई है, उसकी हो गई प्रेजेंट ऑब्लिगेशन। लेकिन मोर देन 50% केस में आ रहा है। और जिसकी शादी हो गई, जिसने पहना डाली वरमाला एक दूसरे को, उसके इसमें तो 100% हो गई है। तो बताइए लायबिलिटी कब बनती है? फटाफट से बताओ, लायबिलिटी कब बनती है? <clears throat> हाँ, नालायक करीना, ऐसे थोड़ा ना होता है। <clears throat> अच्छा, लायबिलिटी बनती है, मैंने वो लिखा था, लायबिलिटी बनती है मोर देन 50% पर, 50% पे नहीं बनती है, 51% पे बनती है। Your understanding? जब आपको उसके चांसेस बिल्कुल ब्राइट हो जाते हैं, अब तो बस हुई से हुई, वहाँ उसको बोलते हैं लायबिलिटी। अच्छा, <clears throat> आप में से, वैसे मैं कोई शादी से कनेक्टेड पॉइंट नहीं बोल रहा हूँ, मैं एक जनरल कंपनी के बारे में बात कर रहा हूँ। अगर कंपनी की कोई ऑब्लिगेशन, प्रेजेंट ऑब्लिगेशन बन गई है जिसको मेजर कर सकते हो, जिसमें पैसा भी जाएगा, क्या ये लायबिलिटी की डेफिनेशन पूरी हो गई? फटाफट से बताओ भाई। जिसमें आपने अपने पास तीनों बातें कर डाली उसमें लायबिलिटी की बातें पूरी हो गई। मैं जनरल बातें कर रहा हूँ, आप मेरी बात समझ रहे हैं, मैं आपको कोई क्लास नहीं पढ़ा रहा हूँ, मैं आपका एक बेस बिल्ड कर रहा हूँ। मुझे फटाफट से बताओ। <clears throat> ये लो, <clears throat> एक एक दो हजार तेईस से एक जून 2023 तक मेरे पास लायबिलिटी की कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही थी, ठीक है। <clears throat> लायबिलिटी की कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही थी, तो क्या ये मेरे पास लायबिलिटी बनेगी? The answer is no. ऐसी स्थिति में ये क्या माना जाएगा? इक्विटी। ऐसे में क्या माना जाएगा? ये इक्विटी। अच्छा, इक्विटी है तो आप इसे कहां लिखेंगे भाई? चाहे शेयर कैपिटल में लिखो। क्या शेयर कैपिटल में भी तीनों कंडीशन पूरी हो रही होती है? फटाफट से बताओ, क्या शेयर कैपिटल में भी तीनों कंडीशन? तभी तो कैपिटल भी इसमें आ रही है। शेयर कैपिटल में आपका कोई जिम्मा ही नहीं है। Do you understand? आपका कोई जिम्मा ही नहीं है, ना पैसा रिफंड करने का, ना डिविडेंड देने का। डिविडेंड भी देने की कंपनी की जिम्मेवारी नहीं होती है, वो डिक्लेयर ही ना करे, ऐसी तैसी कराओ। तो शेयर कैपिटल क्या है? लायबिलिटी है कि इक्विटी है? फटाफट से बताओ, शेयर कैपिटल क्या है? इक्विटी है, because it fails the definition of liability. Okay, reserve and surplus, तो रिजर्व एंड सरप्लस भी क्या है? ये भी इक्विटी है। आप में से कुछ बच्चे इस बात से भी कंफ्यूज हो रहे होंगे कि शेयर कैपिटल भी दो तरह की होती है, इक्विटी शेयर कैपिटल और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। वो बोलेंगे सर एक ये वर्ड इक्विटी बोल रहे हो, एक ये इक्विटी होता है, ये दोनों अलग अलग है क्या? हाँ, अपने भीतर ना ज्ञान का चूल्हा जला दो। इक्विटी वर्ड अगर अकेला बोला जाता है तो इक्विटी वर्ड में ही शेयर कैपिटल आती है, इक्विटी वर्ड में ही रिजर्व एंड सरप्लस आते हैं, इक्विटी वर्ड में ही मनी रिसीव्ड अगेंस्ट वारंट आती है, इक्विटी के अंदर ही शेयर एप्लीकेशन पेंडिंग अलॉटमेंट आती है। क्या समझ में आ रही है वर्ड इक्विटी कितना बड़ा है? इक्विटी में ही सब कुछ आता है, तभी तो बैलेंस शीट में क्या लिखते हो? Equity and liabilities. I hope you understand, equity and liabilities. Okay, तो जिसने कंडीशन पार, और एक होती है इक्विटी शेयर कैपिटल, वो एक आइटम है। ओके, वो एक आइटम है। तो मैं अगर अपने पास एक आइटम की बात करूं तो इक्विटी शेयर कैपिटल एक आइटम है इक्विटी की। ओके, वो इक्विटी के एक आइटम भी है, तो वर्ड इक्विटी बाई चांस दोनों में है, उससे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और मैंने कहा ये money received against share warrant भी है और share application money pending allotment भी है। <clears throat> ओके, मैं आपसे कहना चाहता हूं अगर इसके चांसेस मोर देन पचास परसेंट हो गए, अब इसके चांस मोर देन पचास परसेंट हो गए, अब बताओ अब मैं इसे क्या बोल दूंगा? अगर सारी कंडीशन पार हो जाए तो अब ये क्या बन जाएगी? अब ये बन जाएगी लायबिलिटी। जानते हो अभी हंड्रेड परसेंट नहीं हुई है, ये कहलाएगी प्रोविजन। ओ माय गॉड, इसका मतलब ये प्रोविजन में क्या होता है? प्रोविजन में एस्टिमेट होता है। प्रोविजन में क्या होता है? एस्टिमेट होता है। या तो होने का एस्टिमेट होता है या अमाउंट का एस्टिमेट होता है। जिस भी लायबिलिटी में एस्टिमेट का तड़का लगा हुआ है उसे बोलेंगे दाल तड़का। ओ सॉरी, जिस भी लायबिलिटी में इसका तड़का लगा हुआ है, फटाफट से बताओ। दाल तड़का तो वैसे बोल दिया मैंने, एस्टीमेट का तड़का लगा हुआ है। सारे बच्चे बताओ, <clears throat> क्या आपको अपने जीवन में, मैं आपसे पूछ रहा हूं, आपको चलो जीवन को छोड़ो, अभी की बात कर रहा हूं, आपने इस साल प्रॉफिट कमाया, क्या आपको टैक्स देना पड़ेगा? यस और नो, फटाफट से बताओ, उसके चांस कितने हैं? आपने प्रॉफिट कमाया है, क्या हंड्रेड परसेंट आपको टैक्स देना पड़ेगा? हाँ। इसमें कोई अनुमान की बात तो नहीं है कि भाई पता नहीं देना है कि नहीं देना, पक्का देना है। पर अनुमान का तड़का क्या लगा हुआ है? अमाउंट नहीं पता कितना देना है, अमाउंट के अंदर आकर थोड़ी कंफ्यूजन चल रही है। तो बताइए, टैक्स की, टैक्स एक लायबिलिटी है कि प्रोविजन फॉर टैक्स है? फटाफट से बताओ। टैक्स बेसिकली क्या है? है तो लायबिलिटी, लेकिन वर्ड प्रोविजन क्यों लग गया इसके आगे? क्योंकि इसमें क्या है, कुछ एस्टिमेशन है। अच्छा, अगर मान लो क्रिस्टल क्लियर है कि मैंने इतना ही टैक्स देना है, तो क्या मैं उसे प्रोविजन फॉर टैक्स बोलूंगा कि टैक्स पेबल बोलूंगा? फटाफट से बताओ। जब मैंने कहा मुझे हंड्रेड परसेंट श्योर है कि यही टैक्स मैंने देना है, तो it is not provision for tax, it is called tax payable. क्या मैं कह सकता हूं धीरे धीरे प्रोविजन में एक समय आता है जब आपको क्लियर हो जाता है कि भाई मेरे को इतना ही देना है, तो मुझे बताओ उस समय वो क्या बन जाती है? फटाफट से बताओ उस समय वो क्या बन जाती है? Tax payable. अगर मैं जनरल एंट्री पूछूं आपसे तो एंट्री क्या बनेगी? जब एक <clears throat> लायबिलिटी पक्की हो जाती है तो क्या प्रोविजन को डेबिट कर दूंगा मैं? फटाफट से बताओ, provision for tax account debit हो जाएगी क्योंकि प्रोविजन खत्म हो गई, और क्या बन जाएगी वो? टैक्स पेबल बन जाएगी। That will become your tax payable. अच्छा, और अगर मान लीजिए मैंने अपने पास <clears throat> टैक्स पे कर दिया तो एंट्री क्या बनेगी? When I will pay the tax, तो tax payable account debit to bank, क्योंकि लायबिलिटी हो गई, मैंने उसको पे कर डाला। ओके, यू आर अंडरस्टैंडिंग? तो मुझे बताओ लायबिलिटी जो है क्या वो बिल्कुल प्योर फॉर्म है? अच्छा, लोन के बारे में बताओ जरा मुझको, लोन लायबिलिटी है कि प्रोविजन है? क्या लोन पक्का पक्का बैंक को वापस करना ही है? हाँ। क्या उसके अमाउंट में कोई डाउट है तुमको कि यार पता नहीं मैं लोन कितना मांग लेगा वापस? नहीं, क्लियर कट कागज में लिखा है भाई इतने पैसे देने हैं आपने। तो क्या उसके अंदर प्रोविजन फॉर लोन होती है कि लोन होता है? That is a pure loan. मैंने क्रेडिटर को पैसा देना है, कोई अनुमान का तड़का है क्या इसमें? कोई अनुमान का तड़का नहीं है। तो क्या मैं आपको यह बात समझाने में सफल हो पा रहा हूं कि शुरुआत में एक आइटम हो सकता है इक्विटी हो, धीरे धीरे वो फिर बन जाए प्रोविजन और फिर वो हो सकता है बन जाए लायबिलिटी। बात समझ में आ रही है? और जरूरी नहीं है कि यही फेज होगा। क्या कोई आइटम सीधी भी लायबिलिटी बन सकती है? फटाफट से बताओ। आप ये नहीं कह सकते सर हमेशा पहले रिजर्व होगा, फिर प्रोविजन होगी, फिर लायबिलिटी होगी। क्या सीधा भी कोई लायबिलिटी बन सकती है? मुझे फटाफट से बताओ। मैंने बैंक से लोन लिया, एंट्री क्या होगी? Bank account debit to bank loan. सारे बच्चे मुझे ये बताओ, पहली बार क्रेडिट हुआ है मेरे पास, कोई पहले तो क्रेडिट था नहीं। चेक करके बताओ क्या ये मेरे पास रिजर्व है यानी इक्विटी है, या ये मेरे पास प्रोविजन है, या ये मेरे पास लायबिलिटी है। ये दोनों की कंडीशनें वही हैं, मुझे फटाफट से बताओ। प्रोविजन में और लायबिलिटी में वही दो कंडीशंस हैं, वो वही तीन कंडीशन है। बताओ, प्रोविजन एंड लायबिलिटी, इनमें वही तीन कंडीशन है। पहली कंडीशन क्या थी? प्रेजेंट ऑब्लिगेशन। दूसरी कंडीशन क्या थी? आउटफ्लो ऑफ रिसोर्स। और तीसरा क्या थी? मेजर्ड। अगर ये तीनों हो जाएं यस, अगर ये तीनों हो जाएं यस, तो ये क्या बन गई? अगर ये तीनों हो जाएं यस, जिम्मेवारी भी है, पैसा भी देना पड़ेगा, मेजर भी कर सकते हो, तो ये बन गई लायबिलिटी। और अगर इनमें किसी भी जगह तुमने अनुमान लगाया था, आपने अमाउंट में अनुमान लगाया था, या आपने पीओ को जानने के लिए भाई कितने चांसेस हैं, अगर आपने कहीं पर भी अनुमान लगाया था तो ये क्या बन गई? प्रोविजन। ओके। और अगर मान लो ये कंडीशन ही फेल हो गई तो बताओ क्या होगा? इनमें से तीनों कंडीशन फेल हो गई, दो कंडीशन फेल हो गई, कोई एक कंडीशन फेल हो गई। अगर मान लो कंडीशन ही फेल हो गई तो क्या है? ये इक्विटी है। और अगर इक्विटी है तो कहां जाएगा? अब इक्विटी की चार जगह बता रखी है, या तो ये शेयर कैपिटल में आएगा, या ये रिजर्व एंड सरप्लस में आएगा, या ये वारंट में आएगा, या ये शेयर एप्लीकेशन पेंडिंग अलॉटमेंट में आएगा। क्या आप कॉन्सेप्ट को समझ पा रहे हैं कि कॉन्सेप्ट क्या है? रटना कुछ नहीं है, बात को समझना है, ठीक है। <clears throat> दो तरीके हैं आपके पास, या तो रटो, पेपर लिखो और पास हो जाओ, हो जाओगे पास, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर हम आज भी कहते हैं कि चार्टर्ड अकाउंटेंट को यार छह लाख रुपए तनख्वाह मिल रही है, कमाल की बात है, साल की छह लाख रुपए मिल रही है, बीकॉम वाला भी छह लाख रुपए से स्टार्ट कर रहा है, सीए वाला भी कर रहा है, वो चार्टर्ड अकाउंटेंट के साथ थोड़ी चिंताजनक बातें होंगी। आप अपनी अगर नॉलेज, आपने कल को क्या बेचना है फटाफट से बताइए। <clears throat> आप सीए बन जाएंगे तो क्या बेचना है? You must understand business. आपने नॉलेज बेचनी है। तुमने कहा नॉलेज गई ऐसी तैसी कराने, मैं डिग्री ले लूंगा तो पैसे आ जाएंगे, नॉलेज ऐसी तैसी कराने। तुम्हारी दुकान पे अगर तुम गंदे हलवाई हो, तुम्हारी दुकान पे घटिया माल है, तो हलवाई की दुकान तो खुल सकती है, ग्राहक नहीं आएगा। और अगर नॉलेज नहीं है तुम्हारे पास और ग्राहक नहीं आएगा तो फिर क्या फायदा हुआ? आप मुझे बताओ ना, क्या फायदा हुआ? सर ना बड़ा दिक्कत होती है सर, क्लासें करने में ना बड़ी दिक्कत होती है, पढ़ने में ना बड़ी दिक्कत होती है सर, बहुत परेशान। तो कि आपको जब कहा जाता था सीए में बड़ा दिक्कत है, मेहनत करनी पड़ेगी, तो तब तुम छाती पीट के कहते थे हम मेहनत करेंगे, तो करो ना, अब समय आया है तो करो। अपने आप को कभी ललचाओ मत कि मैं रट्टा लगा लेता हूं फटाफट हो जाएगा। अब ये मैं जो चीजें बता रहा हूं ये कॉन्सेप्चुअल है, इससे आपका बेस क्लियर होगा, बेस क्लियर होगा आगे फ्यूचरिस्टिक बनोगे। और अगर मान लो बेस ही क्लियर नहीं होगा तो ऐसी तैसी हो जाएगी, फिर उसके बाद हो सकता है धक्के से पास हो जाओ, लेकिन that does not makes you a good knowledgeable person. And when you don't have a knowledge और you have a rotten knowledge, you are not going to sell it. And when you are not going to sell it, you are not going to make money out of it. बात समझ में आती है? इस बात को चाहे तुमको प्यार से समझ में आए या ना समझ में आए, ये तुम्हें दुनिया समझा देगी कि तुमने ब-, बाद में नॉलेज सेल करनी है और कुछ नहीं। तुम मुझे पैसे किस बात के दे रहे हो? नॉलेज के लिए। अगर नॉलेज ना होगी तो तुम मुझे क्यों पैसे दोगे? ये तो नहीं बोलोगे नहीं नहीं शर्मा जी तुम बड़े पुराने टीचर हो, चलो पैसे तुम्हें, ऐसे तो नहीं होगा। नॉलेज होगी तभी बात करेंगे। इसलिए ध्यान रखना, इस दुनिया में क्या बिकता है, नॉलेज बिकती है, और वो नॉलेज भी अपडेटेड, और जो वो, वो नॉलेज होनी चाहिए वो ऐसी नहीं होनी चाहिए कि सबके पास है, वो यूनिक होनी चाहिए। बात समझ में आती है? <clears throat> नीरज चोपड़ा कल सिल्वर मेडल जीत गया, क्या आपको मालूम है? इसकी बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको भी। नीरज चोपड़ा जो है वो कल सिल्वर मेडल जीत गए। ये नॉलेज सबको है, क्या इसके पैसे मिल जाएंगे? मुझे भी पता चल गई ये खबर, आपको भी पता चल गई। इसका मतलब नॉलेज जब सबके पास होती है तो उसके कोई पैसे नहीं देता। यूनिक नॉलेज चाहिए, वो भी अपडेटेड। बात समझ में आती है? That will make the money. It is so simple. Okay, now come back. <clears throat> आइए मेरे साथ साथ। <clears throat> तो आई होप आपको मेरी यहां तक की बातें समझ में आ गई हैं। तो मुझे ये बताओ, जब एक लायबिलिटी हंड्रेड परसेंट हो जाती है फिर क्या बन जाता है? जब ये हंड्रेड परसेंट हो जाती है, नो एस्टिमेशन, तो ये बन जाती है प्योर लायबिलिटी और ये बैलेंस शीट में आना शुरू हो जाती है। तो आई होप आपको कोई दिक्कत की बात नहीं है। <clears throat> आ, हाँ रितेश बेटा, आप एक बार कॉल तो करो ना। <clears throat> ये उन्हें देखना रितेश से बात हुई क्या टेक्निकल टीम वालों की, वो ब-, उसको पता नहीं कहाँ दिक्कत आ रही है। <clears throat> रितेश देखो, मैं अभी तो, अभी तो मैं क्लास में मदद, आपकी मदद नहीं कर सकता टेक्निकल कोई, आप यूट्यूब पे जाके देख लो, अगर ऐसी दिक्कत है तो यूट्यूब पे देख लो। फिर मैं एक बार आप ना, आप दोबारा दिन में कॉल करना, हमारी टीम को कॉल करके आराम से समझना, प्रेशर नहीं होगा। अच्छा, <clears throat> एक बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ लिया गया कि एक कंपनी को कोई चांस ही नहीं लग रहा कि डेटर होंगे, बट वो अपने पास रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट बनाना चाहती है। फटाफट से बताओ, क्या वो रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट जो है वो रिजर्व है, डेटर जाने ही नहीं? रितेश अपना फोन नंबर भेज दो, यहां से मैं टेक्निकल टीम को बोलता हूं कॉल करेंगे। हालांकि आपको नंबर दिया हुआ है, आप एक बार कॉल कर लेते तो अच्छा था। तो बेटा रिजर्व्स जो होते हैं, रिजर्व्स बेसिकली वो हैं जो अभी प्रोविजन नहीं बने हैं। सुभाजीत कह रहे हैं कि सर क्वेश्चन समझ में नहीं आया, तो, अ, अ, Subhajit, reserve for any loss is not liability. अगर मान लीजिए मैंने एक रिजर्व बना दिया फॉर एक्सपेक्टेड लॉस, तो क्या रिजर्व फॉर एक्सपेक्टेड लॉस मेरी प्रोविजन है? The answer is no. Provision बनने के लिए उसे वही तीन शर्तें पूरी करनी पड़ेंगी, वही तीन कंडीशन पूरी करनी पड़ेंगी। ओके, एक और बात मेरे पास क-, इसी से याद आई कि कल भी एक बच्चे ने पूछी थी, मैं वो भी चाहता हूं कि चर्चा कर ले। बैलेंस शीट का फॉर्मेट तो हो ही जाएगा, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मैं एक बात आपके साथ और करना चाहता हूं। आपके पास एक है इक्विटी एंड लायबिलिटी की साइड, जिसमें आप पहले शेयर होल्डर फंड लिख देते हो, फिर श-, शेयर वारंट लिख देते हो, शेयर एप्लीकेशन मनी लिख देते हो, फिर लायबिलिटियां की बात शुरू हो जाती है तो लायबिलिटी में आप नॉन करंट लायबिलिटी लिखते हो, करंट लायबिलिटी लिखते हो। यहां तक ठीक है। फिर आपके पास ना एसेट्स भी आते हैं। <clears throat> एसेट्स में भी आप नॉन करंट एसेट्स लिखते हो और करंट एसेट्स लिखते हो। मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूं। मैं ये कहना चाहता हूं कि <clears throat> कई बार हम कुछ प्रोविजंस बनाते हैं on assets. Give me the examples of the provisions on assets. कोई ऐसे एग्जाम्पल दो जो प्रोविजन ऑन एसेट्स है, जैसे कि प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन, जैसे provision for decline in investment, investment के ऊपर, जिसे आप इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन फंड भी बोलते हो, जैसे प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। एक बच्चा कह रहा है प्रोविजन फॉर टैक्स। संजना बेटा, प्रोविजन फॉर टैक्स कोई एसेट की प्रोविजन है क्या? एसेट के लिए प्रोविजन की बात कर रहे हैं तो डेप्रीसिएशन यानी पीपीई, तो पीपीई के लिए बनाई, इन्वेस्टमेंट के लिए बनाई, डेटर के लिए बनाई। अब बात को ध्यान से सुनना, जो मैंने आपको कंडीशन बताई थी, मैंने कहा लायबिलिटी में तीन कंडीशन होती हैं, present obligation, outflow of resources और तीसरी बताई जिसको हम क्या कर सकते हैं, मेजर कर सकते हैं। बात समझें, जो प्रोविजंस आपके पास हैं, the provisions which are for asset, these are not tested as per above three points. क्या आपको बात ध्यान रहेगी? यानी अगर कभी भी कोई एसेट की प्रोविजन बोलोगे ना, तो मैं ये तीन बातों की बात नहीं करूंगा। इसका मतलब जो मैंने आपको लायबिलिटी की डेफिनेशन दी या मैंने जो प्रोविजन की लिस्ट दी, मैंने जो कहा ये तीन शर्तें चेक करो, I am not talking of the provision which are created on assets, I am talking only of the provisions and liabilities which are on liability side. Assets के प्रोविजन की बात मैं नहीं कर रहा। दूसरा, अपने मन में दू, दूसरा पॉइंट सुनते जाओ बस। मैडम हो सकता है आपको स्कूल में ये बोलती हो कि एसेट की प्रोविजन को एसेट में मत माइनस करो, लायबिलिटी साइड दिखा दो, बैलेंस शीट टैली हो जाएगी। <clears throat> क्या ऐसा था? स्कूल में मैडम ने यह कहा था कि प्रोविजन को एसेट में मत माइनस करो, लायबिलिटी साइड दिखा दो तो चल जाएगा।
This is totally wrong. Asset की प्रोविजन, कसम खाओ मेरे साथ साथ, एसेट की प्रोविजन हमेशा कहां से घटेगी? एसेट की प्रोविजन हमेशा एसेट में घटेगी। ओके, और उस पर आप ये तीन शर्तें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो अपनी नॉलेज को रिसोर्सफुल करते जाओ कि ठीक है भाई, ये जो बेसिकली बात चल रही है ये लायबिलिटी वाली प्रोविजन की बात चल रही है, एसेट वाली प्रोविजन की बात नहीं चल रही है। एसेट वाली प्रोविजन किसी और तरह से अंडरस्टैंड की जाती है, वो भी एक समय आएगा तो हम डिस्कस करेंगे। अभी राइट नाउ क्या आपको मेरी बात यहां तक पता चल गई? तो मेरे अब उस बैलेंस शीट के स्ट्रक्चर पर आओ और मुझे बताइए बैलेंस शीट में अब अगली आइटम कौन सी है। <clears throat> हमने बैलेंस शीट के अंदर शेयर होल्डर फंड को पकड़ लिया, समझ लिया, शेयर होल्डर फंड की तीन आइटम पकड़ ली, शेयर एप्लीकेशन समझ ली। अब आ गया मेरे पास लायबिलिटी साइड। क्या उसका बेसिक मीनिंग पता है आपको? अब लायबिलिटी वर्ड बोल रहा हूं तो आपको अंडरस्टैंड हो गया लायबिलिटी क्या थी और इक्विटी क्या थी। लायबिलिटी को भी दो पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया, एक का नाम क्या है नॉन करंट लायबिलिटी और दूसरे का नाम क्या है current liability. Non current liability में भी दो, आपके पास कुल मिलाकर चार आइटम है, बाकी आमतौर पे दो आइटम ही आपके एग्जाम के लिए रेलेवेंट है। तो पहले हम चार की बात कर लेते हैं, फिर उसके बाद दो कौन सी आपके एग्जाम के लिए ज्यादा पूछी जाती है वो भी कर लेंगे। सबसे पहला है long term borrowings. Long term borrowings अब लायबिलिटीज है। <clears throat> हाँ रितेश अपने आप कॉल कर लेंगे वो, ये लीजिए। <clears throat> लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स, मुझे फटाफट से बताओ बोरोइंग्स से आप क्या समझते हो? है तो लायबिलिटी, लेकिन बोरोइंग से आप समझते क्या हो? ये आपकी बैलेंस शीट का स्ट्रक्चर है और ये ध्यान रखना है आपने। शौर्य ने कहा उधार, नहीं शौर्य गलत जवाब दिया आपने। बोरोइंग का मतलब है जिसमें हाथ फैलाकर पैसा मांगा गया। बोरोइंग का मतलब क्या है? हमने हाथ फैलाकर जिसमें पैसा मांगा है। क्या इसमें शर्मिंदगी की फील ज्यादा नहीं आ रही है? उधार में कुछ नहीं है, मैंने सामान उधार खरीदा, कोई लोन नहीं है मेरा ये। आप मेरी बात समझ रहे हैं? बोरोइंग जो है वो सबसे प्योरेस्ट फॉर्म है जिसमें मैं कह सकता हूं हमने लायबिलिटी में पैसा मांगा है और वही वापस करना है। और वर्ड लॉन्ग टर्म बोल रहे हैं तो यहां लॉन्ग टर्म का मतलब क्या होता है? जिसको पे कितने टाइम बाद करना है। When we say long term तो पांच साल वाले हैं, दो साल वाले हैं, कितने टाइम वाले को हम लॉन्ग टर्म बोल देते हैं? मोर देन ट्वेल्व मंथ्स, यानी एक साल बाद जिसको आपने पे करना है वो वाली बोरोइंग्स यहां पर आती हैं।
अब इसमें कौन-कौन सी बोरिंग्स हो सकती हैं? <clears throat> लॉन्ग टर्म बोरिंग में कुछ एग्जांपल्स लेकर देखते हैं कि कौन-कौन से एग्जांपल हो सकते हैं। जैसे कि डिबेंचर्स, आपका पुराना दोस्त डिबेंचर्स। तो डिबेंचर्स बेसिकली क्या है? ये बोरिंग है, लॉन्ग टर्म बोरिंग है। एक बच्चे ने कहा बैंक का लोन, बिल्कुल ठीक, बैंक का लोन, बट गलती से भी बैंक ओवरड्राफ्ट मत बोल देना। बैंक ओवरड्राफ्ट बैंक कितने दिनों के लिए देता है? फटाफट से बताओ। बैंक ओवरड्राफ्ट बैंक 12 महीने के लिए देता है। तो बैंक ओवरड्राफ्ट हमेशा कौन सा लोन होगा? फटाफट से बताओ, बैंक ओवरड्राफ्ट कौन सा लोन होगा? ये हमेशा शॉर्ट टर्म बोरिंग्स होगी। लेकिन बैंक लोन बोल रहे हो अगर, तो बैंक लोन बड़ा लोन हो गया, तो वो हमारे लिए कौन सा हो गया? लॉन्ग टर्म बोरिंग आ गई। मैंने दो एग्जाम्पल कवर कर लिए, एक तो बैंक लोन बोल दिया, एक डिबेंचर बोल दिया। मुझे बताओ डिबेंचर्स क्या सिक्योर्ड होते हैं? फटाफट से बताओ, क्या डिबेंचर्स सिक्योर्ड होते हैं? मतलब ये कि ये पैसा वापस करना है तो कंपनी की उसमें जिम्मेवारी होती है पूरी। The answer is yes. इसी का एक इम्प्योर फॉर्म भी है, वो है बॉन्ड्स। मैं आप सबको कह रहा हूं मेरी कंपनी डिबेंचर्स इश्यू कर रही है, तो आप सबको मैं ये बोलना चाहता हूं कि मैं आपसे लोन मांग रहा हूं, क्या वो लोन सिक्योर है? फटाफट से बताओ। मैं डिबेंचर इश्यू करूंगा, क्या वो लोन सिक्योर है? The answer is yes, debenture दे रहा हूं। मैंने कहा मेरी कंपनी बॉन्ड इश्यू कर रही है, तो इसका क्या मतलब है? बॉन्ड का मतलब है पैसा दे दो पर मैं वापस करूंगा कि नहीं करूंगा उसकी कोई सिक्योरिटी नहीं है। तो मुझे बताओ आपको कौन सी जगह पर पैसा लगाना चाहिए? फटाफट से बताओ आपको कहां पैसा लगाना चाहिए। तो शौर्य ने कहा डिबेंचर में पैसा लगाना चाहिए, अंजलि ने भी कहा डिबेंचर में, तनुश्री ने भी कहा डिबेंचर में, बिल्कुल ठीक। पर अगर बॉन्ड पे ज्यादा ब्याज मिल रहा हो तो, बात समझ में आ रही है, अगर बॉन्ड पे ज्यादा ब्याज मिल रहा हो तो डिबेंचर पे कम मिल रहा है, बॉन्ड पे ज्यादा, तो आप थोड़ा सा, अगर थोड़ा सा ज्यादा है तो शायद आप कहेंगे नहीं नहीं मैं बिना बात का रिस्क नहीं लूंगा। और भी ज्यादा एक समय नहीं आ जाएगा कि आपको लगेगा यार इतना भी कौन सा खतरा है यार, ले लो कोई बात नहीं। You are understanding my point? इसीलिए तो बाजार में बॉन्ड भी चलते हैं। आप क्यों कई सोचेंगे कि सर अगर मान लो बॉन्ड अनसिक्योर्ड फॉर्म है, डिबेंचर सिक्योर्ड फॉर्म है, तो कोई बॉन्ड लेता ही क्यों है? कंपनी क्या उन्हें सुंदर बनाकर लालच देती है आपको? हाँ, वो उन्हें लालच देती है।
और क्या रियलिटी है, बिना सिक्योरिटी के भी कोई सारी कंपनियां गबन थोड़ी ना कर रही हैं, इसलिए आपको लगता है हाँ यार बढ़िया है, क्या दिक्कत हो गई, कंपनी भाग थोड़ा ना रही है, बढ़िया कंपनी है, मैं जानता हूं। अब आप मुझे बताएं, अगर मुकेश अंबानी इश्यू करता है बॉन्ड, थोड़ा सा रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा भी दे रहा है, तो मैं बोलूंगा बॉन्ड ही ले लो यार, कौन सी दिक्कत है। अगला शादी पे पांच हजार करोड़ खर्च कर रहा है, पैसा बहुत है उसके पास, मेरे पैसे क्यों खाएगा? You are understanding? तो इसलिए बॉन्ड भी बिकते हैं। एक और एग्जांपल देता हूं, <clears throat> डिपॉजिट्स। <clears throat> हाँ, यश कह रहा है क्या अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स भी होते हैं? हाँ, वो भी हो सकते हैं, अनसिक्योर्ड डिबेंचर भी हो सकते हैं, लेकिन मैंने कहा जनरली वो डिबेंचर सिक्योर्ड होते हैं। मैं बोल रहा हूं डिपॉजिट्स या फिक्स्ड डिपॉजिट्स। अब इस वर्ड के साथ एक थोड़ी प्रॉब्लम है। आप सबने ना एफडी को हमेशा क्या समझा है कि एफडी इज एसेट्स। क्या आप सबको ये लगता है अरे एफडी तो रखी हुई है भाई घर में शादी करने के लिए? तो समझिए, आप सबके लिए एफडी एसेट है, बैंक के लिए एफडी क्या है? आप सब बड़े खुश होते हैं, मेरे पास एफडी है, मेरे पास एफडी है, मेरे पास एफडी है। बैंक कह रहा है मेरे पास भी एफडी है, पर उसने एफडी के पैसे देने हैं। तुमने उसी एफडी से पैसे लेने हैं, उसने उसी एफडी से पैसे देने हैं। तो क्या फिक्स्ड डिपॉजिट भी लायबिलिटी होती है? तो don't think about yourself, think about the companies. तो कंपनीज भी एफडियां इशू करती हैं। आप में से कौन-कौन एफडियां लेना चाहेगा? कंपनी की। बैंक की भी एफडियां मिलती है और कंपनी की भी एफडियां मिलती हैं, और कंपनी की एफडियां अनसिक्योर होती हैं, ध्यान रखना। आप में से कौन-कौन एफडियां लेना चाहेगा? तो आप में से सब बोलेंगे नहीं नहीं मैं एफडी बिल्कुल ना लूं, मैं एफडी बिल्कुल ना लूं। वही लालच, इसी का लालच है बेटा, और कोई लालच नहीं है। जब तुम्हारे को ये लालच दिया जाता है तो क्या एफडियां भी बिकती हैं कंपनी की? The answer is yes. क्या वो बाद में कंपनियां भाग भी जाती हैं? हाँ, वो कंपनियां भाग भी जाती हैं। और भाग जाती हैं तो क्या लोगों को दिक्कत भी होती है? लोगों को दिक्कत भी होती है। फिर भी एफडियां कम कंपनियों की भी चलती हैं। सर बॉन्ड में और एफडीज में क्या अंतर है? बॉन्ड आमतौर पे लंबे पीरियड के होते हैं, पांच साल के, और एफडियां आमतौर पे तीन साल की होती हैं। बात समझ में आती है? इसका मतलब उनके कुछ टर्म्स अलग-अलग होते हैं। सरल भाषा में कहें तो बात एक ही है। अच्छा, <clears throat> आप सबके रिश्तेदार हैं, क्या कंपनियों के भी रिश्तेदार होते हैं? फटाफट से बताओ, क्या कंपनियों के भी रिलेटेड पार्टीज होते हैं, रिश्तेदार होते हैं? <clears throat> The answer is yes, companies के भी रिश्तेदार होते हैं। कंपनी के डायरेक्टर, सबसे पहले तो डायरेक्टर ही रिश्तेदार होते हैं। ये आपको लॉ वाले सर बोलेंगे, भी बोलेंगे कई बार। उसके <clears throat> सब्सिडरी कंपनी भी रिश्तेदार होते हैं। ऐसे करके बड़े सारे लोग हैं जो कंपनी के रिश्तेदार होते हैं। रिश्तेदारों से भी कंपनियां लोन लेती है। रिश्तेदार कितने समय का लोन देते होंगे, फटाफट से बताओ। अगर आप में से आपके अपने रिश्तेदारों से लोन मांगते हो तो आपको रिश्तेदार लंबे पीरियड का लोन देते हैं या छोटे पीरियड का लोन देते हैं? आप अपने घरों से मुझे जवाब बताएंगे। आपके रिश्तेदार आपको लोन जब देते हैं तो कितने पीरियड का देते हैं? आम तौर पे, I am again saying generally, वो आपको लोन छोटे पीरियड का देते हैं। तो लोन फ्रॉम रिलेटेड पार्टीज या लोन फ्रॉम डायरेक्टर आमतौर पे क्या होता है? आमतौर पे, व्हेन आई से आमतौर पे, इट मींस जनरली ये क्या होता है? शॉर्ट टर्म। अगर मान लो आपके पास क्वेश्चन में लिखा हुआ है loan from related party long term, तो फिर लॉन्ग टर्म होगा, your understanding. बट अगर कुछ नहीं लिखा हुआ है लोन फ्रॉम रिलेटेड पार्टी, तो ये क्या होगा? अगर खाली लिखा है लोन फ्रॉम रिलेटेड पार्टी तो ये क्या होगा? ये शॉर्ट टर्म होगा, क्योंकि रिश्तेदार जो लोन देते हैं वो क्या देते हैं? शॉर्ट टर्म के लिए। लेकिन अगर लिखा हुआ है लॉन्ग टर्म तो लॉन्ग टर्म भी हो सकता है। तो मुझे फटाफट से बताओ लॉन्ग टर्म लायबिलिटियां कौन कौन सी हो गई, फटाफट से बताओ। एक तो मैंने डिबेंचर बताए, एक मैंने बैंक लोन बताए, एक मैंने बॉन्ड बताए, एक मैंने फिक्स्ड डिपॉजिट बताई, एक मैंने loan from related party generally तो नहीं, बट अगर कह दे कि लॉन्ग टर्म है तो ये भी लॉन्ग टर्म हो सकते हैं। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? इसके अलावा हमारे पास लीज ऑब्लिगेशन भी होती है। लीज ऑब्लिगेशंस क्या होती है, क्या आपको समझ में आ रहा है? लीज ऑब्लिगेशन या डेफर्ड पेमेंट ऑब्लिगेशन, ये सब उसके नाम है, अलग-अलग नाम है। आप में से कितने बच्चों ने, किनके कितने माता-पिता ने आपके घर में कार फाइनेंस करा रखी है? भाई कार खरीदी है पर नगद नहीं खरीदी है, फाइनेंस करा रखी है। <clears throat> तो अगर आपके माता-पिता ने कार फाइनेंस करा रखी है तो आप उसे साधारणतः क्या बोल देते हो? हमने कार लोन पर ली हुई है। वो लोन नहीं है, उसको हम बोलते हैं अपने पास फाइनेंशियल लीज ऑब्लिगेशन नाम है। सर सर आप हमें बताओ सर। <clears throat> हाँ बिल्कुल बताते हैं, आओ जरा। <clears throat> ये लीजिए, <clears throat> फाइनेंशियल लीज ऑब्लिगेशन। मुझे फटाफट से बताओ भाई ये क्या हो गया? <clears throat> फाइनेंशियल लीज ऑब्लिगेशन, हाँ जी, फाइनेंशियल लीज ऑब्लिगेशन ये क्या है? ये हमने जो कार फाइनेंस करा रखी है ना, ये वो है जो हमने कार फाइनेंस करा रखी है। अब नाम उसका ये है, हमने कार लीज पर ले रखी है। स्नेहा कह रहे हैं क्या इसको ईएमआई भी बोल सकते हैं? ईएमआई थोड़ा ज्यादा देसी नाम हो गया, ओके। तो स्नेहा हम इतने देसी नहीं बनेंगे कि हम ईएमआई लिख दें। और बड़े मजे की बात है, ये नाम आपको फॉलो करने पड़ेंगे जो नाम आपका शेड्यूल 3 देता है, है ये वही वाला जो आप ईएमआई की बात कर रहे हैं। इसी को डेफर्ड पेमेंट लायबिलिटीज भी कहा जाता है। तो यानी कि ये दो नाम मैंने आपको बता दिए, ये कार लोन वाले हो गए, फिक्स्ड डिपॉजिट बता दिया, डिपॉजिट भी एक ही बात है, दोनों एक ही बात है, डिबेंचर बता दिए, बॉन्ड बता दिए, रिलेटेड पार्टीज भी हो सकती हैं। <clears throat> तो पहले मुझे बताओ <clears throat> क्या बोरोइंग्स के अंदर अब आपको पता चल गया आता क्या क्या है, बोरोइंग्स में आता क्या क्या पता चल गया। नंबर दो, अब कुछ बातें और, अब आपको डिस्क्लोजर सुनना है। हमेशा लोन के बारे में या बोरोइंग के बारे में आप जरूर बताएंगे उसका पूरा नेचर क्या है, <clears throat> उसका पूरा नेचर क्या है। <clears throat> सर सर इसका पूरा नेचर का क्या मतलब होता है? <clears throat> मैंने कहा उसका पूरा नेचर की बात करते हैं कि उसका पूरा नेचर क्या होता है, देखते हैं जरा। मैं कोई एनुअल रिपोर्ट्स भी लेकर आया हूं आपके लिए। <clears throat> उनके पास तो लोन ही नहीं है, बताओ। <clears throat> किसी और से देखते हैं, किसी और के पास कोई लोन है क्या? <clears throat> ये देखें, ये किसी कंपनी की एनुअल रिपोर्ट है, क्या आपको दिखाई पड़ रही है? किसी कंपनी की ये एनुअल रिपोर्ट है। <clears throat> मुझे फटाफट से ये बताओ, ये वर्ड लिखा है secured loan, unsecured loan, HDFC car loan, unsecured loan from director and relatives, unsecured loan from shareholder, unsecured loan before this date, unsecured loan from companies.
ये क्या मतलब है? हमें ये क्यों लिखना पड़ रहा है उसका नाम, क्यों लिखना पड़ रहा है सिक्योर्ड, क्यों लिखना पड़ रहा है अनसिक्योर्ड, क्यों लिखना पड़ रहा है उसके डिस्क्रिप्शन? तो आपके रिक्वायरमेंट है ये। क्या रिक्वायरमेंट है? आप हमेशा लोन के नाम के साथ पूरी डिस्क्रिप्शन देंगे। ओके, आपको उसकी डिस्क्रिप्शन देनी है, उसकी नेचर देनी है। अब उस लोन के बारे में क्या-क्या नेचर के बारे में बातें होती हैं, फटाफट से बताओ। I don't know आप में से कुछ बच्चों ने ऐसा ध्यान नोटिस किया था कि नहीं नोटिस किया था। <clears throat> क्या आपने स्कूल में <clears throat> ये एंट्री डाली थी कभी? <clears throat> बैंक अकाउंट डेबिट, भाई ये अच्छा इधर आएगा, डिबेंचर इशू करने, अ, देखो क्या है, मैं थोड़ा आईपैड पे नया हूं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। Bank account debit to debentures को इशू करते थे तो क्या मैडम ये ऐसे लिखवाती थी 9% डिबेंचर? क्या आपको इसका मीनिंग भी पता है? मीनिंग तो पक्का पता है, 9% का क्या मतलब है, रेट ऑफ इंटरेस्ट। पर ये लिखा क्यों है यहां, ये लिखा क्यों है यहां? अच्छा, कई बार ऐसा भी होगा 9% मॉर्टगेज डिबेंचर्स, कई बार ऐसा भी होगा 9% डिबेंचर्स रीपेबल 2026। क्या ये सब नाम आपने देखे हुए हैं क्या? डिबेंचर्स के आगे पीछे कई बातें लिखी जाती हैं, उनके आगे पीछे कई बातें लिखी जाती हैं। क्या आपने नोटिस किया था? आपने कभी सोचा था कि डिबेंचर या लोन के आगे ये क्यों लिखा जाता है और किसी के आगे तो नहीं लिखा जाता? क्योंकि ये शेड्यूल 3 की रिक्वायरमेंट है। शेड्यूल 3 कहता है आप लोन का डिस्क्रिप्शन साथ में ही देंगे। तो इसका मतलब पता क्या-क्या लिखना होता है? अब मैं बताता हूं लिखना क्या होता है। सोचो, मैं एक एंट्री बनाऊंगा, आपको एग्जाम में ऐसे लिखना होता तो क्या होता? लिखना होता 9% mortgage secured debentures from plant and machinery which are repayable in 2026। ये पूरा नाम लिखना पड़ेगा। लंबा नहीं हो गया थोड़ा सा? इसका मतलब ये स्कूल की मैडम ने इसी को छोटा करते करते क्या बना दिया, 9% डिबेंचर। एक्चुअल में क्या करना होता है, केवल 9% नहीं लिखना होता, 9% भी लिखना होता है, सोर्स भी लिखना होता है। जैसे कार लोन कहां से था, उस एग्जांपल में जो कंपनी की रिपोर्ट दिखा रहा था, कार लोन कहां से था, एचडीएफसी।
लोन कहां से था? डायरेक्टर। तो आपको ब्याज का रेट भी लिखना है, आपको बताना है इसके अंदर लिया कहां से है, आपको बताना है ये सिक्योर्ड है कि अनसिक्योर्ड है। क्या वहां पर भी लिखा हुआ था सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड, दो डब्बे बना रखे थे? हाँ, उनमें रेट ऑफ इंटरेस्ट नहीं लिखा था। रेट ऑफ इंटरेस्ट इसलिए नहीं था, वो जीरो परसेंट इंटरेस्ट पे है क्योंकि कंपनी के भीतर के लोन है वो। ओके, तो हमें ये सब बातें लिखनी होती हैं। तो आप मुझे वादा करो कि आप इसको एग्जाम में भी छोड़ोगे नहीं। ओके, मतलब ये सवालों के अंदर ना ये चीजें आएंगी आपके पास। हम ऐसा नहीं है कि हम कहें सवाल आप जब करोगे तो ये नहीं दिखाई देगी। सवालों में जब आओगे ना तो आपको दिखाई देगा कि अरे एग्जाम में भी ये सवाल पूछे जाते हैं। मैं आपको कोई सवाल दिखाता हूं तो आपको लगेगा अच्छा, मतलब इंस्टीट्यूट भी यही पूछ रहा है हमसे, एग्जाम में भी यही पूछ रहा है। तो यानी आप अगर मान लो उसको ऐसे नहीं लिखोगे तो बात मुश्किल हो जाएगी। ये फटाफट से बताओ, इस लाइन को पढ़ो, क्या ये क्वेश्चन है, ये आपकी बुक का क्वेश्चन है। <clears throat> कह रहा है जो ये डेढ़ लाख का लोन है, the balance of 150 in the loan account is with state finance corporation. ये लोन लिया हुआ है state finance corporation. The loan is secured by hypothecation of plant. वो कह रहा है ये जो लोन है ये क्या है, ये सिक्योर्ड है बाय प्लांट एंड मशीनरी। मुझे फटाफट से बताओ, <clears throat> क्या मुझे एग्जाम में, क्या मुझे एग्जाम में ये लिखकर आना पड़ेगा? फटाफट से बताओ, क्या मुझे ये लिखकर आना पड़ेगा उसका नाम क्या है? हाँ। क्या मुझे बताना पड़ेगा ये लोन सिक्योर्ड है? हाँ। क्या मुझे बताना पड़ेगा secured by hypothecation of plant and machinery है? हाँ। हाइपोथिकेशन का मतलब होता है गिरवी रखना, ठीक है। ये अगर किसी बच्चे को मीनिंग ना पता हो तो मैंने बता दिया। तो जब आप इसका आंसर देखोगे ना तो देखना इंस्टीट्यूट का जो आंसर होगा, क्या वो लोन के साथ जरूर लिखेगा उसका नाम? हाँ। अब जो बच्चा ये नाम नहीं लिखेगा क्या उसकी भी बैलेंस शीट टैली हो जाएगी? जिस बच्चे ने अपने एग्जाम में ये नाम नहीं लिखा, बैलेंस शीट तो उसकी भी टैली हो जाएगी, पर नंबर नहीं मिलेंगे। फिर वो कहेगा भाई साहब पता नहीं पेपर तो बड़ा अच्छा हुआ था, बैलेंस शीट भी टैली हो गई थी, फिर टैली होके भी नंबर नहीं दिया उसने। I hope you are understanding. We must understand कि हमारे को इंस्टीट्यूट को चाहिए क्या। क्या यह भी लिखना जरूरी है secured by hypothecation of plants? यह भी लिखना जरूरी है। क्या लोन के आगे अनसिक्योर्ड भी लिखना जरूरी है? ओ my God, क्या आपके भीतर कुछ बदलाव लाने का मैं प्रयास कर रहा हूं कि बैलेंस शीट को बनाते वक्त आपका फोकस केवल नंबर्स पे नहीं होना चाहिए, अंग्रेजी पर भी होना चाहिए। I don't know आप में से कितने बच्चे मेरी बात को पकड़ रहे हैं। कुछ बच्चे नंबर्स को ही पकड़े रखेंगे, अरे टैली हो गई ना बैलेंस शीट, टैली हो गई ना। भाई टैली होने का काम नहीं है तुम्हारा, तुम चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, तुम्हारा काम टैली कराने का नहीं है, टैली तो कंप्यूटर भी करा देता है। तुम्हारा काम उसके अलावा लॉ की कंप्लायंस है, ये नॉलेज है, इसके पैसे मिलेंगे तुम्हें। और अभी जब तक पैसे नहीं मिलेंगे इसके क्या मिलेंगे? नंबर मिलेंगे। नाच मेरे बच्चे के नंबर मिलेगा। <clears throat> आपको नाचना है, नंबर मिलेंगे, ठीक है। बाद में इसी से क्या मिलेंगे? इसी से आपको पैसे मिलेंगे। ओके, तो you have to understand it. और ये बदलता भी रहेगा। ये बदल क्यों जाएगा? कल को मैं भूल गया, दो दिन पहले बताया था। ये बदल क्यों जाएगा? बदल जाएगा क्योंकि हमारे पास वो सात लोगों को अब लगेगा पार्लियामेंट को नहीं यार ऐसे नहीं होना चाहिए, ये भी होना चाहिए, तो बदल भी जाएगा। I hope आप मेरी बात समझ रहे हैं। तो मुझे फटाफट से ये बताओ, <clears throat> अगर आपको यहां तक समझ में आ गई हो बात तो हम आगे चलेंगे। और मुझे फटाफट से बताओ, <clears throat> आपको मैंने ये बता दिया, आपको ये बताना जरूरी है कि लोन कहां से लिया है, आपको ये बताना जरूरी है कि ये सिक्योर्ड है कि अनसिक्योर्ड है, आपको बताना है सिक्योरिटी कौन सी है, आपको बताना है कितने समय का लोन है, टर्म का मतलब होता है कितना समय, आपको ये बताना है सोर्स क्या है, लिया कहां से है लोन। यहां तक ठीक? मैंने एक बात नहीं बताई, बताओ कौन सी वाली? ये नहीं बताई, करंट मैच्योरिटीज वाली बात नहीं बताई है। अब ये वाली बात को भी अगर हम समझ लें तो बात समझ में आ जाएगी। <clears throat> दिस इज माई बस लॉन्ग टर्म बोरिंग की चर्चा भी खत्म। फिर उसके बाद तुम लॉन्ग टर्म बोरिंग के भी एक्सपर्ट हो, फिर सवालों में जब आओगे तो क्वेश्चन देख के ही पता चल जाएगा भाई साहब इसका क्या करना है। मैं ना इसको सारा करने के बाद एक बार एक कंसोलिडेट कर दूंगा, पूरा का पूरा एक शॉर्ट वीडियो बनाकर पूरा टॉपिक पकड़ के छोटा कर दूंगा, ठीक है। अभी पहले सुनते, अभी पता क्या है, मैं आपकी नॉलेज बनाने के लिए दाएं बाएं भी जा रहा हूं, ओके। फिर उसके बाद आपको सिर्फ क्रक्स दूंगा, भाई इतना करना, आपको लगेगा कुछ इसमें रटने वाला है ही नहीं है। हम एक एग्जाम्पल लिखते हैं, <clears throat> आओ मेरे साथ साथ एक एग्जाम्पल लिखो। <clears throat> लिखेंगे <clears throat> एग्जाम्पल।
A limited took a loan of rupees 1 lakh on 1/4/2024। इस डेट को ए लिमिटेड ने 1 लाख रुपए का लोन दिया। <clears throat> This loan is repayable on 31st March 2026। <clears throat> ये इस डेट को रीपेबल है। <clears throat> जनरलाइज। कोई मुश्किल बात है या बिल्कुल सिंपल बात है? <clears throat> लोन लिया और लोन रीपेबल भी है। मेरे पास ये है 24-25 और ये है 25-26। मुझे फटाफट से बता दो, पहली एंट्री जब मैं लोन लूंगा तो एंट्री क्या बनेगी? बैंक अकाउंट डेबिट टू। जब मैंने लोन लिया तो मैंने लिख दिया टू लोन, क्योंकि मैंने आपको लोन पर इससे ज्यादा बातें ही नहीं बता रखी, तो आपने लिख दिया लोन 1 लाख रुपए। कोई प्रॉब्लम हो तो बताइए। मैं आपसे पूछ रहा हूं कि अगर मुझे यहीं पे बनानी है बैलेंस शीट, मान लेते हैं यहीं पे बनानी है बैलेंस शीट, बैलेंस शीट क्या किसी भी दिन बनाई जा सकती है? बैलेंस शीट कहीं भी बनाई जा सकती है। मुझे फटाफट से बताओ अर्जुन, ये लोन कितने साल बाद रीपे होगा? दूर देखो, ये लोन कितने साल बाद रीपे होगा? ये लोन रीपे होगा 2 साल बाद। तो ये लॉन्ग टर्म है कि शॉर्ट टर्म है? फटाफट से बताओ, ये लॉन्ग टर्म है कि शॉर्ट टर्म है? <clears throat> तो this is your long term loan. और मुझे वैसे ये बताओ, आपको ये तो पता है ना loan is a liability, I hope ये तो पता ही है loan is a liability. Why loan is a liability? वो तीनों शर्तें पूरी हो रही हैं। ये प्रेजेंट ऑब्लिगेशन है जिसमें आउटफ्लो ऑफ रिसोर्सेज भी है, जिसको मेजर भी कर सकते हो। तो हर चीज कॉन्सेप्चुअली आपने बिल्ड की है। बैलेंस शीट में इसे कहां दिखाओगे? बैलेंस शीट में क्योंकि लॉन्ग टर्म है तो कहां दिखाओगे? नॉन करंट लायबिलिटी। और नॉन करंट लायबिलिटी में यहां पर क्या लिखोगे? लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स 1 लाख रुपए। एनी प्रॉब्लम? अच्छा, और इसका वैसे लॉन्ग टर्म बोरोइंग का भी नोट बनता है, पता है ना, इसका भी नोट बनता है।
और यहां आप लिख दोगे लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में लोन। क्या इसके आगे रेट ऑफ इंटरेस्ट बताना पड़ेगा, सिक्योर्ड अनसिक्योर्ड बताना पड़ेगा, सोर्स बताना पड़ेगा, सिक्योरिटी किसकी है, सब बताना पड़ेगा? The answer is yes. तो आई होप आपको पहला पार्ट समझ में आ गया कि लोन के बारे में आप अगर अपने पास काम करते हैं तो ये होता है। मुझे आगे बताइए, क्या मैं अब 31 मार्च 2025 की बात कर रहा हूं, मुझे ये बताओ यहां पर भी <clears throat> जर्नल एंट्री में तो कोई फर्क नहीं पड़ा, जर्नल एंट्री तो कुछ नई तो आ नहीं रही है। आज नई बैलेंस शीट बनाएंगे, फटाफट से बताओ, आज नई बैलेंस शीट बना रहे हैं, आज ये हमारे पास कहां जाएगा? अब देखो और मुझे फटाफट से बताओ लोन कितने साल में रीपेबल है, फटाफट से बताओ। अब ये बताओ लोन कितने साल में रीपेबल है? भाई वो लोन जो यहां पे कितने पीरियड का था, दो साल का था, जो इनिशियली कितने पीरियड का था, दो साल का था। यहां ये लोन था दो साल के लिए, लेकिन ये यहां आते आते कितने साल का रह गया, यहां आते आते वो एक साल का रह गया। अगर वो अब एक साल का रह गया तो अब ये लॉन्ग टर्म नहीं है, अब ये बेसिकली क्या बन गया, अब ये शॉर्ट टर्म बन गया। अब ये शॉर्ट टर्म बन गया तो अब इसको कैसे शो करना है, आओ इसको देखें। <clears throat> ध्यान से देखना मैं कैसे शो करता हूं। बैलेंस शीट में नॉन करंट लायबिलिटी में लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स का नोट नंबर वन, अमाउंट बताओ क्या लिखूं, फटाफट से बताओ। लॉन्ग टर्म बोरोइंग का अमाउंट बताओ क्या लिखूं, निल। और फिर मुझे बताओ <clears throat> करंट लायबिलिटी में शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में क्या लिखूं, शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में क्या लिखूं, एक लाख रुपए। यहां तक कोई प्रॉब्लम हो तो बताओ, <clears throat> नोट भी तो बनाने पड़ेंगे। Note number one, long term borrowings. क्या आपको थोड़ा अजीब लग रहा है कि नहीं लग रहा है? क्या अजीब लग रहा है कि सर लॉन्ग टर्म के पीछे क्यों पड़े हो जिसका अमाउंट जीरो है? क्या आपको भी लग रहा है कि शर्मा जी आप इसके पीछे क्यों पड़े हो जिसका अमाउंट जीरो है, क्यों लिख रहे हो? मैंने कहा लिखूंगा मैं तो लोन एक लाख रुपए इनर कॉलम में। माय गॉड, ये लिखना पड़ेगा आपको। और उसके नीचे माइनस करूंगा करंट मैच्योरिटीज।
ऑफ लोन मैं उसके अंदर माइनस करके दिखाऊंगा कि ये अमाउंट निल इसलिए हुआ है। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? क्या आपको सिर्फ लिखने का तरीका सिखा रहा है मैंने? कॉन्सेप्चुअली तैयार थे, बट मैंने कहा भाई साहब ऐसे लिखकर आना है, नंबर इस बात के मिलेंगे। सर हम खाली नील लिख देंगे तो नंबर भी नील दे देगा वो। इसका मतलब आप टेंशन ना लें, या तो नंबर लेने हैं तो फिर मेरी बात को समझना पड़ेगा, ये लिखने का तरीका है। सर सर अभी शॉर्ट टर्म वाला भी तो लिखना पड़ेगा, बिल्कुल ठीक, शॉर्ट टर्म वाला भी लिखना पड़ेगा। <clears throat> तो शॉर्ट टर्म वाला भी लिखेंगे। नंबर दो, शॉर्ट टर्म बोरिंग। और शॉर्ट टर्म बोरिंग में कहां पर क्या लिखना है, यहां लिखा जाएगा करंट मैच्योरिटीज एक लाख रुपए। अब मैं आपको एक बात कहना चाहता हूं, what is current maturities? Current maturity is that part of loan which is payable within, फटाफट से बताओ, current maturity is that part of loan which is repayable within 12 months. Where are current maturities shown? Current maturities को हम शो कहां करते हैं? हम करंट मैच्योरिटी को शो करेंगे शॉर्ट टर्म बोरिंग्स में, बट ये लॉन्ग टर्म में घटाकर भी दिखाओगे, लॉन्ग टर्म में घटा करके भी दिखाओगे। तो ये क्या दिमाग खराब वाली बात है, पहले इसे घटाना है फिर उसके बाद यहां दिखाना है, क्या पर्पस है इसका? इसे घटाना भी है, घटते हुए दिखाना भी है, फिर अलग भी दिखाना है, इसके पीछे क्या कारण है? कारण वही है, उन सात लोगों को अब बेहतर समझ में आएगा। क्या वैसे आप भी बताओ, आपको भी बेहतर समझ नहीं आ रहा? आपको भी बेहतर समझ नहीं आ रहा कि आप बता रहे हैं कि लोन कितने का था, आप कह रहे हैं लोन एक लाख का था, फिर आप कह रहे हैं कि इसमें से कितने का लोन हमने करंट मैच्योरिटी में डाल दिया, हमने कहा भी एक लाख में से एक लाख की ही करंट मैच्योरिटी है, और अब वो यहां से कहां चला गया, अब वो शॉर्ट टर्म में आ गया। Now it goes to the short term. तो आई होप आपको बात समझ में आती है। शौर्य कह रहा है कि 12 month is must, operating cycle से कोई रिलेशन नहीं है। Shaurya, for our exam the answer is yes, operating cycle से कोई मतलब नहीं है, बट क्या रियल में ऑपरेटिंग साइकिल से मतलब होता है? The answer is yes. Okay, तो फॉर द टाइमिंग हम एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम एग्जैक्टली वही चलेंगे जिस जो हमारा इंस्टीट्यूट फॉलो करता है। ओके, तो मैंने कहा आपको ऐसे प्रेजेंट करना है, दिस इज द वे। अब देयर इज अ प्रॉब्लम, ये प्रॉब्लम आपके साथ आज पहली बार आने जा रही है, बट ये प्रॉब्लम कई बार आएगी।
2021 कितने साल हो गए 2021 को गए हुए? तीन साल लगभग हो गए ना अब तो। <clears throat> 2021 से पहले कुछ और होता था। हाँ, क्या आपको बताऊं 2021 से पहले क्या होता था? सर आप 2021 से पहले वाला बताओगे क्यों? 2021 में इसे पार्लियामेंट में चेंज हो गया, तो क्या ये लेटेस्ट वाला बताया मैंने? ये मैंने लेटेस्ट वाला बताया। 2021 से पहले जो होता था वो ये होता था कि ये शॉर्ट टर्म बोरिंग नहीं था। 2021 से पहले हम इसे शो करते थे अदर करंट लायबिलिटी। इसका मतलब <clears throat> हमारे पास 2021 से पहले हम इसे कहां शो करते थे? हम इसे 2021 से पहले अदर करंट लायबिलिटी में शो करते थे। अब मुझे फटाफट से बताओ, अब ये जो बन गया ये कौन सा बन गया? जो मैंने अब ये चेंज किया है ये किस साल का बन गई बैलेंस शीट? ये मैंने 2021 की बात करी है। क्या आज की डेट में ये एप्लीकेबल है? आज की डेट में ये एप्लीकेबल नहीं है। बोलो जय माता दी। हमारे इंस्टीट्यूट के आंसरों में अभी भी ये लिखा मिलेगा, हमारे इंस्टीट्यूट के आंसरों में अभी भी ऐसा करा हुआ मिलेगा। मैंने ये इसलिए बताया है कि ये पुराना है, आउटडेटेड है, बंद हो गया है। आप मुझसे बार-बार सवाल में आके बहस करेंगे कि सर आपने शॉर्ट टर्म बोरिंग में लिखा है पर इंस्टीट्यूट के आंसर में अदर करंट लायबिलिटी है। बस आपने जय माता दी बोलना है और आगे चल पड़ना है। जय माता दी क्या कि सीए इंस्टीट्यूट को थोड़ा कोई सुधारे। सर इंस्टीट्यूट ने ऐसे कैसे गलत कर दिया बताओ, ऐसे कैसे वो अपनी गलती गलत गलत कर रहे हैं, वो अपडेट क्यों नहीं कर रहे हैं? क्या मन में क्वेश्चन आ रहा है? हाँ, करीना ने तो बोल भी दिया, उन्होंने चेंज क्यों नहीं कर दिया? उन्होंने एक क्वेश्चन में थियोरेटिकल पॉइंट में यह क्वेश्चन पूछा कि अब ये मैच्योरिटीज शॉर्ट टर्म बोरिंग में आती है या ये अदर करंट लायबिलिटी में आती है। वहां उन्होंने कर दिया कि ये चेंज हो गया है और हमने भी चेंज कर दिया, बट एक ही आंसर में चेंज किया उन्होंने, सब बाकी सब आंसर चेंज नहीं किए। असल में इसका मतलब ये नहीं होता है कि बाकी के आंसर ठीक हैं, वो इंस्टीट्यूट कहता है एक में कर दिया ना, बाकियों को अपने आप कर लेना। Your understanding, थोड़ा एटीट्यूड वाला है हमारा इंस्टीट्यूट।
अरे क्या पहले पह, पहली बात तो चेंज हुआ और मैं बताऊं, मुझे इसी बात का अजीब लग रहा है, इंस्टीट्यूट को लगता है अरे बदल, बदल गया, मेरे को बताना पड़ेगा, अपने आप कर लो। फिर भी अगर बच-, बच्चे पूछते रहते हैं भाई साहब ये बदल गया है, उसने एक सवाल का जवाब बदल दिया, बाकी अभी भी पुराने हैं। तो मुझे फटाफट से ये बताओ, अब आप मुझसे क्लास में झगड़ा तो नहीं करोगे ना कि सर सर आपका आंसर शॉर्ट टर्म बोरिंग में हर बार आ रहा है, इंस्टीट्यूट ने एक बार में तो शॉर्ट टर्म बोरिंग में लिखा है, बाकी सब में उसने अदर करंट लायबिलिटी में लिखा है। मैंने पूरी कथा सुना दी, वो अदर करंट लायबिलिटी वाला भी ठीक था। कब था ठीक? वो गलत नहीं था। वो कब था ठीक? वो 2021 तक ठीक था, 2021 तक ठीक था। अब इस बात को 3 साल हो गए हैं भाई साहब, हमें भी अब रट्टा लगवा लगवा के बच्चों को बताना पड़ता है भाई साहब ये 2021 तक ऐसे था, उसके बाद बदल गया है। तो आप अब इस बात का झगड़ा मेरी क्लास में नहीं करना। हालांकि जितना मर्जी कह दूं, जब मैं सवाल करूंगा तो आप में से कई बच्चे आ जाएंगे कि सर ये कैसे हो गया, ये कैसे हो गया, यहां तो ये लिखा है। आप भूल जाएंगे तब तक आते आते कि मैंने ये कहा है और इंस्टीट्यूट का आंसर वो गलत है। बट एनीवे आपको बात समझ में आ गई। दिस इज लाइक दिस। <clears throat> हम अपने पास ऐसा करते हैं, क्या मैं इसको वापस ठीक कर दूं? हाँ सर आप इसको वापस ठीक कर दो। <clears throat> ये लीजिए, तो मैंने इसको वापस ठीक कर दिया है। <clears throat> आई होप आपको अब ये वाली बात भी समझ में आ गई है <clears throat> कि हम अपने पास जब बैलेंस शीट बना रहे होते हैं <clears throat> तो मुझे फटाफट से बताओ, क्या अब लॉन्ग टर्म बोरिंग की ये बात समझ में आ गई है? <clears throat> Current maturities are shown as short term borrowing as deduction is in long term borrowing. <clears throat> I hope आपको यहां तक बात समझ में आ गई। तो मैं अपनी बैलेंस शीट में आगे चलना चाहता हूं। मेरी बैलेंस शीट के अंदर फटाफट से बताओ अगली आइटम कौन सी है। चलते जाओ, पढ़ते जाओ और आगे चलते जाओ। लॉन्ग टर्म बोरिंग की ये सारी डिटेल्स उन 7 लोगों को हेल्प कैसे करती हैं? शौर्य, लॉन्ग टर्म बोरिंग की सारी डिटेल से वो लोन के बारे में समझ पाते हैं कि लोन इन्होंने जो लिया है किन शर्तों पे लिया है। जैसे शौर्य, तुमने कभी अपने दोस्त से लोन ले लिया तो तुम्हारे माता पिता भी तो तुमसे पूरी बात जानना चाहेंगे ना, बेटा लोन दोस्त से लिया है, कोई ब्याज तो नहीं लगा रहा वो, कोई क्या रेट लगा रहा है ब्याज का, कितने दिनों के लिए लिया है, सिक्योरिटी कितने की है। तो वैसे ही कंपनी के भी लोग जो होते हैं, जो शेयर होल्डर्स होते हैं, जो एम्प्लॉइज होते हैं, उनको जानकारी होनी चाहिए कि जो लोन लिया है वो कौन सा लोन है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, कब रीपे करना है, इसमें से कितना आपने विद इन 12 मंथ पे करना है, कितना आपने नहीं पे करना है। This is all information which is needed by the public. Therefore we The chartered accountant are duty bound to provide it. I hope आपको मेरी बात समझ में आ गई है। अगली बात पर आते हैं, फटाफट से पढ़ेंगे बैलेंस शीट के अंदर अगली आइटम कौन सी है। हम कहां तक पहुंच गए फटाफट से बताओ। हमने ये सब बातें डिस्कस कर ली, कहां पहुंच गए? लॉन्ग टर्म बोरिंग भी खत्म। अगली आइटम आ गई डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी। अगली आइटम कौन सी आ गई? Deferred tax liability. <clears throat> ये मैं अभी ज्यादा नहीं बताऊंगा, शॉर्ट में ये बताऊंगा कि ये टैक्स पे नहीं करना होता, ये टैक्स पे नहीं करना होता, ये हमारे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 22 की एक रिक्वायरमेंट है। फ्यूचर के टैक्सेस को लेकर के हम पहले से ही एक किस्म की प्रोविजन बना रहे हैं, एक किस्म की प्रोविजन बना रहे हैं। ओके, तो डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी किस पीरियड की है फटाफट से बताओ। नाम से ही पता चलता है, डेफर्ड का मतलब क्या होता है? फ्यूचर की। डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी अभी कोई मांग नहीं रहा आपसे, ये फ्यूचर की है। इसको बनाने के कई कारण हैं, ये हम इसको डिटेल में कब पढ़ेंगे? इसको डिटेल में पढ़ेंगे अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 22 में। असल में इसके लिए आपको टैक्स की नॉलेज भी चाहिए कि टैक्स में क्या लिखा है, जिस वजह से ये बनता है। तो चूंकि आपका भी टैक्स की क्लासेस प्रोबेबली स्टार्ट हुई होंगी या होने वाली होंगी, अभी आपको टैक्स के बारे में पूरी नॉलेज नहीं है, तो एएस 22 आपके <clears throat> सबसे लास्ट टॉपिक होगा, सबसे लास्ट टॉपिक होगा। आपको मेरी बात समझ में आती है? इसका मतलब एएस 22 हम बिल्कुल आखिरी में पढ़ेंगे, जब तक सब बच्चों ने टैक्स पढ़ लिया होगा तब आपको पता चलेगा कि क्योंकि ना इसका उत्पत्ति का कारण इनकम टैक्स एक्ट है, तो आपको इनकम टैक्स एक्ट पता होगा तो होगा। फिर भी अगर आप इसके बारे में अभी भी कहो नहीं नहीं सर हमें कुछ तो बताओ, तो हमारा एक यूट्यूब पर वीडियो है मेरा और आरिश खान सर का, जिसमें हमने हम दोनों ने मिल करके टैक्स के बारे में बताया कि डेफर्ड टैक्स की उत्पत्ति क्यों होती है, क्यों हम लेकर आते हैं। आप उस वीडियो को देख सकते हैं, बड़ा फेमस सा वीडियो है, आप उस पर जाके लिखेंगे आरिश खान परवीन शर्मा डेफर्ड टैक्स, तो वीडियो सामने आ जाएगा। उस वीडियो को देखना, 15-20 मिनट का वीडियो है जिसके अंदर हमने डेफर्ड टैक्स के बारे में समझाया है। बट मैं उस पर डिटेल्ड चर्चा आपकी क्लास में भी होगी, वो चर्चा कहां पर होगी, बहुत दिनों बाद होगी। ओके, फॉर द टाइमिंग ये एग्जाम में भी नहीं पूछा जाएगा इस बैलेंस शीट में। मैंने आपसे पहले ही कहा था लॉन्ग टर्म लायबिलिटियां हैं कितनी, चार, पर पूछी कितनी जाएंगी आपसे, पूछी दो ही जाएंगी, डेफर्ड टैक्स नहीं पूछा जाएगा। अगर यहां तक बात समझ में आ गई है, फॉर्मेट का हिस्सा है इसलिए मुझे दिखाना जरूरी था, बट अगर मान लीजिए यहां तक बात समझ में आ गई है तो क्या आगे चल सकता हूं?
तो हम पहुंच गए थे <clears throat> डेफर्ड टैक्स लायबिलिटी, जिसको मैंने अभी होल्ड पे डाल दिया, मैंने कहा बाद में पढ़ेंगे इसको। फिर आता है अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज। मुझे बताइए बोरोइंग्स में और long term other long term liability में दोनों में क्या अंतर है? बोरोइंग में हमने हाथ फैलाकर पैसा मांगा था, अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी में हाथ फैलाकर पैसा नहीं मांगा था। मैंने <clears throat> नेकपाल से उधार मांगा, मैंने कहा नेकपाल आओ जरा, नेकपाल फटाफट से, हम नेकपाल से <clears throat> कुछ पैसे उधार लेंगे, तो मुझे बताना वो क्या है। नेकपाल जी आ जाओ, आपको नेकपाल के भी दर्शन करा देते हैं कि नेकपाल हमारे कौन है। ये है जी नेकपाल। <clears throat> सारी की सारी जो प्रॉब्लम आज आ रही है <laughs> उनके, ये कह रहे हैं मेरी, मैं तो ये कहने लगा था कि इनकी वजह से नहीं है, ठीक है। नेकपाल जरा सौ रुपए हैं क्या तुम्हारे पास? <clears throat> सारे बच्चे देखो, मैं इनसे सौ रुपए उधार ले रहा हूं, ठीक है। <clears throat> अच्छा दो सौ रुपए, भाई देखो ये ये आदमी होते हैं तो ऐसे होते हैं। मैंने कितना उधार मांगा इनसे सौ रुपए, और इन्होंने कितना दिया है मुझको देखो। <clears throat> कह रहे अरे सौ रुपए क्या दो सौ रुपए ले लो। सारे बच्चे बताओ क्या ये बोरोइंग है? द आंसर इज यस, ये बोरोइंग है। मैंने इनसे नगद पैसा मांगा, ये बोरोइंग है। अब मैं कुछ और मांगूंगा, <clears throat> मैं इन्हें क्या मांगूंगा? <clears throat> मैंने कहा नेकपाल ये पेन मेरे को दे सकते हो क्या? अब मैंने रुपया नहीं मांगा, अब मैंने क्या मांगा? मैंने कहा पेन दे सकते हो? मैं कितने का पेन लगाओगे ये? <clears throat> कह रहे हैं बीस रुपए का पेन लगाएंगे। भाई मैं इनसे पेन खरीदना चाहता हूं, बीस रुपए का पेन। मैंने कहा मैं तुमको इसके पैसे दे दूंगा, मैं तुम्हें इसके पैसे दे दूंगा, अभी नहीं है मेरे पास, तुम्हें मैं पैसे दूंगा दो साल बाद। कब दूंगा? दो साल बाद। सारे बच्चे बताओ मैंने इनसे कोई नगद पैसा लिया है? नहीं, पर मुझे दो साल बाद पैसे देने हैं। ये कौन सी लायबिलिटी है? ये लॉन्ग टर्म बोरोइंग नहीं है, ये है अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी। ये कौन सी हो गई? अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी, जहां मैंने इनसे बोरो नहीं किया पर मैंने लॉन्ग टर्म में पैसा देना है। और भी हो सकता है, <clears throat> नेकपाल मेरे पास आए, मैं एग्जांपल दे रहा हूं कोई और, नेकपाल मेरे पास आए, उन्होंने कहा शर्मा जी ये कमरा किराए पे दे दो। <clears throat> धन्यवाद। मुझसे कमरा किराए पर मांग रहे हैं, सिक्योरिटी ले लूं इनसे कि ना लूं?
पता नहीं ना कल का टाइम का क्या पता है, इनसे सिक्योरिटी ले लूं कि ना ले लूं। <clears throat> करीना कह रहे हैं हाँ सर इनसे आप सिक्योरिटी ले लो। मैंने इनसे दस हजार रुपए की सिक्योरिटी ले ली। बताइए क्या मेरी भावना लोन की है या सिक्योरिटी ली है मैंने? मैं तो सिक्योरिटी ली है। क्या मेरे को ये रीपे करना पड़ेगा? रीपे तो करना पड़ेगा, पर क्या ये बोरोइंग है? क्या मैंने उनसे उधार पैसा मांगा है? मैंने उधार पैसा थोड़ी ना मांगा है। ये अमाउंट कहां जाएगा? जब इन्होंने मुझे पैसा दिया तो एंट्री क्या बन गई? फटाफट से बताओ। <clears throat> मेरे पास एंट्री क्या बन जाएगी? <clears throat> मैं जब नेकपाल से सिक्योरिटी का पैसा मांग रहा हूं तो एंट्री क्या बनेगी? Bank account debit to security deposit. मैंने इनसे सिक्योरिटी का पैसा मांगा। अब सारे बच्चे बताओ, सबसे पहला क्वेश्चन, क्या ये इक्विटी है कि लायबिलिटी है? पहला क्वेश्चन तो ये है। मैंने उनसे सिक्योरिटी ली है नेकपाल से, तो मुझे फटाफट से बताओ क्या मेरा जिम्मा बनता है इसको वापस करने का? फटाफट से बताओ क्या मेरा जिम्मा बनता है इसको वापस करने का? हाँ, जिस दिन पैसा ले लिया उसी दिन जिम्मा बन गया। हाँ, जिस दिन पैसा ले लिया जिम्मा तो आ गया ना। अब आप वापस आता तो ऐसा तो है नहीं कहेंगे नहीं करूंगा मैं, आपको वापस तो करना पड़ेगा, चाहे दो साल बाद करो चाहे पांच साल बाद करो, जिम्मा तो आज आ चुका ना पैसा देने का। क्या जब आप पैसा देंगे तो आउटफ्लो ऑफ रिसोर्स होगा? क्या आपके एसेट्स जाएंगे? जब आप पैसा देंगे तो नगद जाएगा या बैंक जाएगा, तो क्या आउटफ्लो ऑफ रिसोर्स होगा? हाँ। क्या आप इसको मेजर कर सकते हैं? क्या आप इसको मेजर कर सकते हैं कितने रुपए हैं? बिल्कुल मेजर कर सकते हैं। मुझे फटाफट से बताओ ये क्या बन गई? This is liability. क्या ये प्रोविजन है कि लायबिलिटी है? फटाफट से बताओ। क्या इसमें कोई अनुमान का तड़का है? अमाउंट पक्का वही है? अगर ये दस हजार की सिक्योरिटी ली है तो कितने की ली थी लिखा नहीं है, जितने की सिक्योरिटी है उतना ही वापस करना है, ना कम ना ज्यादा, कोई अनुमान है नहीं है। इसका मतलब ये क्या है? ये आपकी प्योर लायबिलिटी है। ये बताओ ये लॉन्ग टर्म है कि शॉर्ट टर्म है? ये लॉन्ग टर्म है कि शॉर्ट टर्म है? ये पैसा आपने जो देना है ये लॉन्ग टर्म है कि शॉर्ट टर्म है? आपने उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट किया है तीन साल का, तो कॉन्ट्रैक्ट अगर तीन साल का है तो इसका मतलब ये कि ये पैसा आप तीन साल बाद देंगे, तो ये क्या बन गई? ये बन गई लॉन्ग टर्म। अगर ये बन गई लॉन्ग टर्म तो क्या ये बोरोइंग है या डेफर टैक्स लायबिलिटी है या ये अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी है? <clears throat> ये बोरोइंग है क्या? फटाफट से बताओ, क्या मैंने कर्जा मांगा था? क्या मैंने नेकपाल से कर्जा मांगा था? नहीं। डेफर टैक्स लायबिलिटी तो मैंने पहले ही कह दिया, स्पेशल केस है, ए एस ट्वेंटी टू डील करता है, वो अलग ही आइटम है। तो ये क्या है? ये है आपका अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी। तो फटाफट से बताओ ये कहां जाएगी? सिक्योरिटी डिपॉजिट बैलेंस शीट में कहां जाएगी? तो security deposit will go to other long term liability, ये अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटी में आएगी। <clears throat> दिलप्रीत कह रहे हैं क्या ये लिखना भी है कि नहीं? दिलप्रीत, मुझे नहीं लगता है कि आपको ये बातें लिखने की कोई आवश्यकता है, फिर भी <clears throat> आप लिखना चाहें तो कोई रोक टोक नहीं है। मैं आपको ना ऑफिशियली लिखवाने का मंडे से मैं आपको बोलूंगा रजिस्टर लेकर आना, और मंडे से मैं आपकी क्लासेस को ऑफिशियली स्टार्ट करूंगा। अभी तो हम लोग अपने पास पता क्या कर रहे हैं, एक बेस बिल्ड कर रहे हैं, बैलेंस शीट हर जगह हर चैप्टर में आनी है। मैं चाहता हूं बिल्कुल मजबूत हो जाए, ओके, कॉन्सेप्चुअली मजबूत चाहता हूं। मेरे पास जब बच्चा बैठा हो ना तो उसको ऐसा ना हो कि कॉन्सेप्ट उसके कमजोर हो। तो I am just making the concept and the classes will remain on YouTube, you can later on also listen if you want again to understand it, okay. तो हमारी क्लासेस में आपको रजिस्टर वगैरह की पूरी नॉलेज दी जाएगी कि कब से लिखना है और क्या लिखना है। अभी आप लिखना तो लिखते रहो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। तो मुझे फटाफट से ये बताओ <clears throat> अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज, आइए इधर भी देख लें अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज। <clears throat> तो एग्जाम्पल क्या हो गया, अगर रेंट ही एडवांस में लिया है सिक्योरिटी की जगह। अच्छा, हिमांशु कह रहे हैं कि सर अगर हमने एडवांस रेंट लिया हुआ है तो वो भी सिक्योरिटी ही है, क्योंकि आप, आप एडवांस रेंट को अगले महीने एडजस्ट नहीं कर लेते हो। हिमांशु क्या होता है, दो महीने का रेंट एक्स्ट्रा लिया हुआ है, एडवांस में लिया हुआ है, ये दो महीने का पड़ा रहेगा, वो यूज तो आखिरी में ही होना है। तो इसका मतलब अगर दो महीने आखिरी में यूज होना है तो इन दैट केस ऑल्सो ये क्या बन गया आपके पास, लॉन्ग टर्म बन गया। और ये बोरोइंग भी के डेफिनेशन में नहीं आएगा, it is not borrowings, okay. Himanshu borrowing ने में ना आप समझ लो हम अपनी सर की पगड़ी किसी के पैरों में रखते हैं तभी तो कर्जा मिलता है, ठीक है। तो जहां पर भी बोरो वर्ड होगा ना तो बड़ा प्योर फॉर्म है वो कर्जे की। बाकी लॉन्ग टर्म लायबिलिटी, अब हिमांशु मान लो तुमको मेरी क्लास समझ में नहीं आ रही, ओके, तो तुमने कहा शर्मा जी मेरे पैसे वापस कर दो। मैंने कहा अच्छा ठीक है हिमांशु मैं तुम्हारे पैसे रिफंड कर देता हूं, पर मैंने कहा मैं पैसे दो साल बाद दूंगा।
तो हिमांशु मान जाओ तुम, बोलो हाँ ठीक है सर, दो साल बाद रिफंड कर देना, कोई बात नहीं, मैंने खर्च कर लिया पैसा, मैं अभी दे नहीं सकता हूं, मैंने कहा आपका रिफंड मैं पक्का कर दूंगा, दो साल बाद कर दूंगा। फटाफट से बताओ क्या ये मेरी बोरोइंग है हिमांशु? क्या ये मेरी बोरोइंग है? आपने मुझे पैसे दिए, मैंने आपको लौटा देने हैं दो साल बाद, ये मेरी बोरोइंग नहीं है। तो ये कहां जाएगी? ये कहां जाएगी? ये जाएगी मेरी other long term liabilities. Okay Himanshu. अच्छा, अगर हिमांशु मैंने आपको कहा बेटा चिंता मत करो, विद इन ट्वेल्व मंथ आपको रीपे कर दूंगा, मैंने कहा, आपने कहा रिफंड कर दो, रिफंड मिल जाएगा, विद इन ट्वेल्व मंथ रीपे हो जाएगा। फटाफट से बताओ क्या ये लॉन्ग टर्म है? जैसे ही मैंने कहा विद इन ट्वेल्व मंथ पे हो जाएगा तो ये लॉन्ग टर्म नहीं है, ये शॉर्ट टर्म बन गया। अच्छा, शॉर्ट टर्म में आइटम कौन कौन सी है? अगर शॉर्ट टर्म की लिस्ट बनाते हैं तो उसमें एक वर्ड आता है अदर करंट लायबिलिटी, वहां वर्ड कौन सा है? अदर करंट लायबिलिटी, उसमें आएगा। और अगर लॉन्ग टर्म वाला है तो क्या नाम था? Other long term liability. I hope आपको नाम भी ध्यान रहेंगे कि बेसिकली नाम वैसे वैसे ही है, बस वहां करंट लिखा है, यहां लॉन्ग टर्म लिखा है। <clears throat> इसकी चौथी आइटम एक और भी होती है, चौथी आइटम होती है आपकी लॉन्ग टर्म प्रोविजंस, कोई प्रोविजन जो कि लॉन्ग टर्म की है, लॉन्ग टर्म की प्रोविजंस। <clears throat> कोई एग्जांपल देना चाहोगे कोई ऐसी प्रोविजन जो कि लॉन्ग टर्म की है? इनकम टैक्स मोदी जी को देना है, लॉन्ग टर्म प्रोविजन है कि शॉर्ट टर्म प्रोविजन है? मोदी जी को इनकम टैक्स देना है, लॉन्ग टर्म प्रोविजन है कि शॉर्ट टर्म प्रोविजन है? मोदी जी क्या बोलते हैं? टैक्स इसका दे देना, दो साल बाद दे देना। मोदी जी ऐसा कहेंगे? फटाफट से बताओ। मोदी जी कहेंगे नहीं नहीं, अभी हाथ के हाथ फटाफट दीजिए। क्या मतलब है, उधार क्यों करेंगे वो? ज्यादा तो उधार देंगे ही नहीं। लॉन्ग टर्म में कौन सी होती है? जैसे कि इधर आ जाओ नेकपाल, फटाफट से <clears throat> हम नेकपाल से बात करते हैं। हाँ, दिलप्रीत ने कहा है provision for property plant and equipment. Dilpreet, पता क्या गलती कर दी आपने? आपने एसेट की प्रोविजन की बात कर दी, लायबिलिटी साइड पर एसेट की प्रोविजन नहीं आएगी दिलप्रीत। एसेट की प्रोविजन कहां जाएगी? एसेट से घटेगी। यही गलती हर्षित ने भी करी है। ओके, आई होप आप दोनों का समझ में आ गई। मैं एग्जांपल दे रहा हूं लॉन्ग टर्म का। नेकपाल हमारे एम्प्लॉय हैं, मैंने इन्हें कहा अच्छे से काम करो, रिटायरमेंट पे तुम्हें ग्रेचुटी मिलेगी। बात समझ में आती है? मैं इन्हें कह रहा हूं अच्छे से काम करो, रिटायरमेंट पे तुम्हें क्या मिलेगी? ग्रेचुटी मिलेगी, या रिटायरमेंट के बेनिफिट मिलेंगे, या पेंशन मिलेगी, या प्रोविडेंट फंड मिलेगा। अब ये बताओ, पहली बात तो ये, इसमें थोड़ा अनुमान का तड़का नहीं लग रहा कि हाँ भाई क्या पता कल को क्या होता है क्या नहीं होता है।
ये कल को कल ही नौकरी छोड़ के चला जाएगा, अचानक ही मैं बोलूंगा चाह फिर जाना है तो फिर किस बात की रिटायरमेंट। बात समझ में आती है? जैसे ही आपने बोला अनुमान का तड़का है तो क्या बन गया, फटाफट से बताओ। <clears throat> क्या पक्का पक्का देना है कि तो रुक जाओ, अब इतनी जल्दी क्या है। <clears throat> जैसे ही अनुमान लगा दिया तो क्या बन गया, फटाफट से बताओ। प्रोविजन। कितने साल बाद ये पैसा देंगे, फटाफट से बताओ। क्या बारह महीने में रिटायर हो रहे हो कि उसके बाद? जोर से बोलो ना।
उसके बाद।
वो कह रहा है उसके बाद रिटायर होंगे। असल में इसे पता नहीं होता मुझे बोलना क्या है, इसलिए धीरे से बोल देता है कि तुम जो मर्जी बोल दो। समझ में आ रही है? ये बहुत चालबाज है। तो मैंने बोला रिटायरमेंट का वो नहीं है तो ये हल्का सा बोल देगा भाई देख लो यार, आप आपके आपकी क्लास में क्या सूट करता है वो बोल दो, ठीक है। बट ये कब रिटायर होगा बोलो, कब रिटायर होगे? बाद बारह महीने में क्या उसके बाद? बारह महीने के बाद रिटायर होंगे। तो बताइए इनकी प्रोविजन जो बनाई जाएगी रिटायरमेंट बेनिफिट की, वो कौन सी होगी? वो होगी लॉन्ग टर्म प्रोविजन। धन्यवाद। वो होगी लॉन्ग टर्म प्रोविजन। बड़ी मजे की बात है, आपके एग्जाम में ये भी नहीं आएगा। माय गॉड, कितनी आइटम्स हैं अल्टीमेटली जो आपके एग्जाम में आने वाली है, फटाफट से बताओ। इसमें से कितनी आइटम है जो एग्जाम में आने वाली है? दो। वैसे चार आइटम है, हैं कितनी आपके लिए? दो। एक कौन सी आपको पूछी जाएगी? लॉन्ग टर्म बोरिंग। दूसरी कौन सी पूछी जाएगी? अदर लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज। लेकिन क्या पता इसके बारे में भी होना चाहिए? हाँ। क्या पता इसके बारे में भी होना चाहिए? द आंसर इज हाँ। कोई दिक्कत नहीं है तो आगे चल सकते हैं, फटाफट से बताइए। <clears throat> खत्म। और एक बार बैलेंस शीट खत्म तो बेटा पता मैं सोमवार से आपके पीछे पड़ जाऊंगा और मैं कहूंगा बेटा सवाल करने शुरू कर दो, ठीक है। तो अभी मैं आपको सवाल नहीं करा रहा हूं क्योंकि अभी हम बेसिकली मुख्य रूप से भी क्लासेस स्टार्ट नहीं करी है हमने। <clears throat> अब आती है हमारी बारी कौन सी? करंट लायबिलिटीज। लो भाई दर्शन करें करंट लायबिलिटीज के। सबसे पहली आइटम कौन सी है? सबसे पहली आइटम कौन सी है? शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स। वैसे तो लॉन्ग टर्म बोरिंग और शॉर्ट टर्म बोरिंग में कोई ज्यादा दिक्कत की बात नहीं है, कुछ कुछ बातें बोलूंगा आपको ऑलरेडी पहले बोल दी हुई है। बैंक ओवरड्राफ्ट हम हमेशा क्या मानेंगे? बैंक ओवरड्राफ्ट हम हमेशा क्या मानेंगे? Short term borrowing. ओके, ये बात पहले भी बताई थी, दोबारा दोहरा दी। खाली लिखा हुआ है लोन फ्रॉम रिलेटेड पार्टी या लोन फ्रॉम डायरेक्टर, तो हम क्या मानेंगे? लोन फ्रॉम डायरेक्टर या रिलेटेड पार्टी। आमतौर पे ये क्या होते हैं? शॉर्ट टर्म। अगर लिखा हुआ हो लॉन्ग टर्म तो लॉन्ग टर्म मानना, लेकिन नहीं लिखा तो क्या मान लेना? शॉर्ट टर्म मान लेना।
क्या यहां पर भी बॉन्ड्स हो सकते हैं? हाँ। क्या यहां पर भी डिबेंचर्स हो सकते हैं? हाँ, आमतौर पे नहीं होते लेकिन हो सकते हैं। क्या यहां पर भी डिपॉजिट्स हो सकते हैं? हाँ। क्या यहां पर भी फिक्स्ड डिपॉजिट के अंदर वही आइटम्स करंट मैच्योरिटी वाली आएगी? वो जो करंट मैच्योरिटी वर्ड लिखा था हमने एग्जांपल में करा था, वो भी आएगी। संजना ने पूछा है सर ओवरड्राफ्ट को थोड़ा सा बताओ क्या होता है। <clears throat> ओवरड्राफ्ट के बारे में ना आपको एक तो बात बताई गई थी, वो बिल्कुल गलत बताई गई थी, वो बताता हूं क्या थी। स्कूल में मैडम ने क्या बोला था, बैंक का बैलेंस नेगेटिव है तो बैंक ओडी है, क्या यही बोला था? <clears throat> तो आपको ये लगता है बैंक ओडी नेगेटिव बैलेंस होता है, वो एक जुगाड़ है, वो एक जुगाड़ है। एक्चुअल में बैंक ओडी जो होता है, हम बैंक के पास जाते हैं और बैंक से कहते हैं बैंक जी, फिर से ध्यान देना, पैसा उधार मांग रहे हैं, बैंक जी आप मेरे को थोड़ा उधार पैसा दे सकते हो क्या? बैंक कहता है अच्छा तो मैं तुम्हारी ना लिमिट बना देता हूं, अ काइंड ऑफ लोन, जिसमें वो पैसा कहता है मैं आपको ना जब चाहिए और ले लेना, मैं लोन का चेक नहीं दूंगा। आप समझ रहे हैं ओवरड्राफ्ट में बैंक ने हमसे क्या बोला? मैंने कहा साहब मेरे को एक करोड़ का लोन चाहिए, उसने कहा दिया, मैंने कहा दो, फिर कह रहे नहीं ऐसे नहीं दूंगा, तुम बैंक में अपना चेक डालो और चेक तुम्हारा पास हो जाएगा। इसका मतलब ये कि तुम्हारे बैंक से पैसे निकलते रहेंगे, एक करोड़ रुपए तक की लिमिट बना दी उन्होंने। इसे बोलते हैं बैंक ओवरड्राफ्ट। बैंक आमतौर पे ये कितने महीने के लिए देता है? <clears throat> फटाफट से बताओ, बैंक ही आमतौर पे कितने महीने के लिए देता है? बारह महीने। रियल में जब जाओगे तो बारह महीने से पहले ही हम बैंक के पास फिर पहुंच जाते हैं कि साहब एक्सटेंड कर दो, तो बैंक एक्सटेंड कर देता है। ये नहीं दिस हैपन्स कंटिन्यूअसली। क्या लोन हमेशा शॉर्ट टर्म ही चलता है? हाँ, क्योंकि बारह महीने का लोन है, फिर आपने एक्सटेंड करा लिया, लेकिन फिर आपने विद इन ट्वेल्व मंथ पे करना है, फिर वो शॉर्ट टर्म है, फिर आपने एक्सटेंड करा लिया, फिर आपने पे करना है, तो ये अल्टीमेटली रहता शॉर्ट टर्म में है, लेकिन कंपनियों में ये कई कई साल तक रहता है, क्योंकि क्या कराते रहते हैं हम लोग, एक्सटेंड कराते रहते हैं। यश कह रहा है क्या इस पर भी इंटरेस्ट होता है? यश, बैंक बिना ब्याज के तो काम ही नहीं करता है। <clears throat> हमारा पड़ोसी बैंक है, वो तो बैंक में घुसने के भी पैसे लेता है, ठीक है। इसका मतलब बैंक जो है वो बिना ब्याज के काम नहीं करेगा। <clears throat> हाँ हिमांशी बेटा, मंडे से जो हम करेंगे ना वो आपको बताऊंगा रजिस्टर में करना है। बाकी अभी भी जो कर रहे हो वो भी रजिस्टर में करते रहो, कौन सी आफत है उसके अंदर, ठीक है। अभी भी जो आप कर रहे हैं रजिस्टर में लिख लिया तो कोई दिक्कत नहीं। मंडे से मैं आपका रजिस्टर मैं गवर्न करूंगा, ओके। मैं बता रहा हूं रजिस्टर में क्या लिख रहे हो और क्या नहीं लिख रहे हो।
अच्छा, <clears throat> तो ये हो गई हमारे पास सबसे पहले शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स। अगली बात पर आओ, अगली आइटम आ रही है ट्रेड पेबल। फटाफट से बताओ what are trade payables. Trade payables होते क्या हैं? पहले तो ये बताओ ट्रेड पेबल का मतलब क्या होता है। क्या मैं ये बोल सकता हूं ट्रेड पेबल बराबर है क्रेडिटर, या क्रेडिटर कोई ट्रेड पेबल बोलते हैं? क्या ऐसा है क्या? <clears throat> क्या ट्रेड पेबल को ही क्रेडिटर बोलते हैं? <clears throat> तो देखो ट्रेड पेबल वर्ड बड़ा है, इसमें दो चीजें होती हैं जुड़ी हुई, क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल। क्या आप में से कुछ बच्चों ने ऐसा तो नहीं पढ़ रखा था कि क्रेडिटर्स और ट्रेड पेबल एक ही बात है? तो गलत बात है। क्रेडिटर्स अलग होते हैं, ट्रेड पेबल उसकी क्लास का नाम है। बात समझ में आती है? हिमांशु कह रहा है, फिर से बताना जरा। हिमांशु, <clears throat> हिमांशु एक आइटम है और मैं आपको बोलता हूं नालायकों की क्लास है। हिमांशु उसमें है। तो हिमांशु ट्रेड पेबल एक क्लास है और जो क्रेडिटर है वो उसके भीतर की एक आइटम है। ट्रेड पेबल अपने आप में कुछ नहीं होता है जब तक आइटम नहीं होंगी। आई होप अब आप मेरी बात समझ गए। इसका मतलब ये कि वो एक क्लास है। ओके, <clears throat> हम सब भारतीय हैं, हम सब भारतीय हैं, हम सबको भारत से निकाल दो तो कोई भारतीय बचेगा ही नहीं। इसका मतलब ये हो गया कि भारतीय वर्ड एक क्लास है, उसके अंदर हम एक आइटम है। ओके, तो वैसे ही क्रेडिटर्स और बिल्स पेबल, इन दोनों को जोड़ करके क्या बनता है फटाफट से बताओ। इन दोनों को जोड़कर हम इकट्ठा क्या बोल देते हैं? हम बोलते हैं ये हमारे ट्रेड पेबल्स हैं। ओके, आई होप आपको यहां तक बात समझ में आती है। बजट में एक चर्चा आप अक्सर सुनते रहते होंगे, <clears throat> वो चर्चा सुनते होंगे एमएसएमई, एमएसएमई, एमएसएमई। क्या आपने सुना है पहले कभी वर्ड एमएसएमई? <clears throat> एमएसएमई <clears throat> फुल फॉर्म क्या है? Micro small and medium enterprises. Micro का क्या मतलब हुआ? माइक्रो का मतलब है वेरी स्मॉल, और स्मॉल तो मतलब क्या हुआ? स्मॉल, और मीडियम का मतलब बिगर देन स्मॉल।
रहे तो स्मॉल ही ना, कोई ज्यादा स्मॉल है, कोई बड़े स्मॉल हैं, बड़े स्मॉल हैं। <clears throat> मुझे फटाफट से ये बताओ, जो ये मेरे ऑफिस के नीचे छोले भटूरे तल रहा है, ये भी कोई अपना काम कर रहा है, ये कौन सा बिजनेस है? ये जो छोले भटूरे तल रहा है ये माइक्रो स्मॉल, बहुत छोटा। वो जो पनवाड़ी पान लगाए चले जा रहा है वो क्या है? माइक्रो। ऐसे ही स्मॉल भी होते हैं। अब उसके लिए ना कुछ लिमिट्स हैं कि उसकी कितनी सेल है, कितनी ये है, कितनी परचेज है, उसके हिसाब से उन्हें क्लासिफाई किया जाता है। तो जो एमएसएमई होते हैं इन्हें एक सर्टिफिकेट मिलता है। इन्हें क्या मिलता है? एक सर्टिफिकेट मिलता है। भारत सरकार ने इनके लिए एक पोर्टल बना रखा है उद्योग करके, वहां से अपने आप को रजिस्टर कराया जाता है और इनको एक सर्टिफिकेट मिल जाता है। तो फिर ये क्या कहलाते हैं? <clears throat> जिस जिसको वो सर्टिफिकेट मिल जाता है वो क्या क्या, क्या कहलाते हैं? एमएसएमई कहलाते हैं। ओके, पॉइंट नंबर टू, आपको एमएसएमई का मतलब पता चल गया ना। अब पॉइंट नंबर टू को सुनो। <clears throat> क्या भारत में रोजगार एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है? भारत में रोजगार एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से क्या भारत सरकार को मैं कहूं, खासतौर पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार जब से आई है वो अपने उद्योग को बढ़ावा देने का प्रयास ज्यादा कर रही है। वो कह रही है रोजगार हमसे ना पैदा कराओ, खुद रोजगार पैदा करो। ये उनकी बेसिक फिलॉसफी है। तो उस वजह से वो किसको बढ़ावा देते हैं? <clears throat> वो अपने उद्योग को बढ़ावा देते हैं। जब अपना उद्योग करते हैं तो प्रॉब्लम्स क्या आती हैं? <clears throat> जो ये छोले भटूरे खोलकर बैठा है, इसको प्रॉब्लम क्या आती है? इसको बैंक से लोन नहीं मिलते, इसको उधार नहीं मिलते। उधार मिल जाए तो इससे लोग कहते हैं पैसे जल्दी दो। जिसको ये उधार देता है वहां से पैसे नहीं आते। क्या यही उनकी प्रॉब्लम्स हैं? यही इनकी प्रॉब्लम्स हैं, जिनको लेकर भारत सरकार समय समय पर क्या बनाती रहती है? कानून। किसकी सुरक्षा के लिए कानून बनाती है? एमएसएमई के लिए। क्या आपको पूरा लॉजिक समझ में आ गया? एमएसएमई होते क्या हैं और भारत सरकार इनकी सुरक्षा क्यों करना चाहती है? एमएसएमई की सुरक्षा हमारे भारत में रोजगार के लिए मददगार है, इसलिए जो है वो इसकी मदद करना चाहती है। अब इसमें एक प्रॉब्लम थी, कई प्रॉब्लम्स हैं, मैं उनमें एक एग्जांपल दे रहा हूं।
मेरा एक एमएसएमई है, मैंने उधार माल दिया अंबानी जी को। अंबानी जी बहुत बड़े आदमी हैं, मैं एक एमएसएमई हूं, मैंने उधार माल दिया, अंबानी जी मुझे पैसे ही नहीं दे रहे, लटकाए जा रहे हैं। अंबानी जी को तो फर्क नहीं पड़ेगा, क्या मेरा धंधा चौपट हो जाएगा? मैं एक छोटा व्यापारी हूं, मेरे पैसे नहीं मिल रहे, क्या मेरा धंधा चौपट हो जाएगा? The answer is yes. क्या भारत सरकार मेरे लिए कुछ करेगी? अंबानी जी को फोन कर दें अगर कि भाई पैसे दे दो ना गरीब आदमियों के, क्यों अटका रखे हैं? भारत सरकार ने ये करने का प्रयास किया। ध्यान से, <clears throat> इस बार के फरवरी के बजट में अगर आपने पढ़ा हो, I am not sure आपने इस बार का फरवरी का बजट, चुनाव से पहले के बजट की बात कर रहा हूं, भारत सरकार ने एक बात करी फरवरी 2024 में। भारत सरकार ने कहा <clears throat> कि जो भी एमएसएमई, ये क्या हो रहा है भाई, <clears throat> जो भी एमएसएमई है, <clears throat> मेरा फोन पड़ा है क्या यहाँ पे? बोलो क्लास में है। <clears throat> सॉरी, बीच में कॉल आ गई थी एक। तो भारत सरकार ने कहा कि जो भी एमएसएमई है, अगर किसी ने इनका पैसा रोका तो उनको टैक्स लग जाएगा। बताइए इसके पीछे क्या कारण होगा? भारत सरकार ने कहा, ये इस बार आप ना इनकम टैक्स पढ़ोगे तो आपके मास्टर जी बताएंगे ये बात। आपके मास्टर जी आपको ना ये कहेंगे भी आपने टैक्स पढ़ा नहीं है, तो आपके मास्टर जी बताएंगे सेक्शन 43 में, 43 करके सेक्शन आएगा, वहां आकर वो बताएंगे, बोलेंगे कि अगर हमने एमएसएमई के पैसे नहीं दिए तो टैक्स लग जाएगा। तो आप मास्टर जी से पूछोगे, मास्टर जी टैक्स हमको क्यों लग जाएगा, हमने पैसे नहीं दिए, बाद में दे देंगे, थोड़ा लेट हो गया। मास्टर जी बोलेंगे मोदी जी ने कहा है अगर तुमने एमएसएमई के पैसे नहीं दिए तो तुम्हें टैक्स लगा देंगे। इसके पीछे मोदी जी की क्या भावना है? वो कह रहा है तुम सुधर जाओ वरना मैं टैक्स लगा दूंगा, इस गरीब के पैसे मत रोको। क्या आपको फीलिंग समझ में आ रही है ना, उसका बेसिक फीलिंग क्या है?
ये उसकी फीलिंग है। अब बात करते हैं इसके आगे। ये तो इस बजट में आया, इससे पहले भी मोदी सरकार एक काम कर चुकी है, मेरे को तो वो समझाना है। उससे पहले भी मोदी सरकार एक काम कर चुकी है, कह रही है अगर तुमने एमएसएमई के पैसे रोके तो तुम्हें बैलेंस शीट में इसे डिस्क्लोज करना पड़ेगा। बैलेंस शीट में तुम्हें दिखाना पड़ेगा trade payable MSME and others. तुम्हें बताना पड़ेगा कि तुमने कितने गरीब आदमियों के पैसे रोक रखे हैं। क्या आपको मेरी बात समझ में आती है? तो भावना क्या है, जब बैलेंस शीट के चेहरे पे तुम लिखोगे कि मैंने इतने गरीब लोगों के पैसे रोक रखे हैं, तो तुम्हारी बाजार में रुतबा बढ़ेगा या घटेगा? फटाफट से बताओ। तुम बोल रहे हो कि मैं मेरी इतनी बड़ी कोठी है, मैंने अखबार वाले के पैसे नहीं देता, मैं वो लटका रखे हैं मैंने, तो लोग क्या बोलेंगे? अरे इतनी बड़ी कोठी है यार, तो सुबह अखबार वाले को तंग कर रहा है, उसको पैसे नहीं दे रहा यार, कम से कम शर्म खा, इसको तो पैसे दे दे। You are understanding? तो वो शर्म के चक्कर में ही दे देगा कि यार इससे अच्छा कि कंपनी की बैलेंस शीट में ये काम हो जाए, वो दे देगा। क्या आप किसी कंपनी में देखना चाहते हैं कि किसी ने एमएसएमई का पैसा रोक रखा हो, तो उसको ये डिस्क्लोज करना पड़ता है कि किसी कंपनी में देखना चाहते हैं? हम बच्चे कह रहे हैं हाँ मैंने निकाल रखा है आपके लिए कि अगर तुमने पैसा किसी का रोक रखा है तो तुम्हारे को इसके बारे में क्या करना पड़ेगा, तुम्हारे को इसके बारे में <clears throat> डिस्क्लोज करना पड़ेगा। क्या फिजिक्स वाला नाम सुना हुआ है आपने? <clears throat> फटाफट से बताओ, फिजिक्स वाला। हाँ हाँ, अरे सर फिजिक्स वाले अलख पांडे जी को तुम सब जानते हैं। उनकी बैलेंस शीट में लिखा हुआ है <clears throat> कि उन्होंने इनके पैसे देने हैं, एडवांस सर्विसेज। ये बताओ कौन लोग हैं, फटाफट से बताओ ये कौन लोग हैं जिनके पैसे इन्होंने देने हैं? <clears throat> इन्होंने एमएसएमई के पैसे देने हैं। एमएसएमई में देखो कितने पैसे देने हैं भाई, जैसे एडवांस सर्विसेज कोई नाम है, फिर ऐसे ही कोई और इसका नाम, ये सब छोटे-छोटे व्यापारियों के नाम लिखे हुए हैं, इनके पैसे देने हैं। मैं सबके बात तो नहीं कर रहा, एक आधे के देख लेता हूं। जरा देखिए कितने पैसे रोक रखे हैं, तीन हजार छिहत्तर रुपए पहले आदमी के रोक रखे हैं। <laughs> कब से रोक रखे हैं? दो फरवरी से रोक रखे हैं। शर्मिंदगी हो रही है कि नहीं हो रही? फटाफट से बताओ। उन्हें यह डिस्क्लोज करना पड़ेगा। इससे अच्छा क्या था?
इससे अच्छा क्या था? इससे अच्छा था यार पैसे दे करके तुम अपनी बैलेंस शीट साफ रख लेते। बात समझ में आती है? अच्छा और देखो ना, कई लोगों के तो देखो कब से पैसे रोक रखे, <clears throat> कई लोगों के तो 6 दिसंबर 2003 से पैसे 23 से रोक रखे हैं, ठीक है ना, अलग-अलग डेट्स हैं, पैसे रोक रखे हैं, इसमें ऐसे करके हैं। <clears throat> वैसे मैं फिजिक्स वाला का बहुत ही आ, उन्हें प्रेरणा स्रोत मानता हूं और ये कोई गलत नजरिए से मैं उनको नहीं दिखा रहा हूं। पता चला आप में से कुछ बच्चे उनको टैग करके बोले कि देखो आपके बारे में बुराई करी, मैंने कोई बुराई नहीं करी, मैंने सिर्फ एग्जाम्पल दिया है कि यदि एमएसएमई को पैसे ना दिए जाएं तो बैलेंस शीट में इसे व्यक्त करना पड़ता है, इसे रिपोर्ट करना पड़ता है। और इसके पीछे का मैंने भावना बता दी ताकि कंपनियां ये रिपोर्ट करते हुए उन्हें थोड़ा अजीब लगता है, इसलिए वो रिपेमेंट कर दें। और पेमेंट करने से भारत सरकार को क्या फायदा है कि एमएसएमई सेक्टर मजबूत होगा, जिससे रोजगार की समस्या थोड़ी सी देश में कम हो जाएगी। आई होप आपको यहां तक बात समझ में आ गई है। <clears throat> तो मैं आपको <clears throat> आगे लेकर जाता हूं और आगे लेकर जाते जाते मैं कहां लेकर जाता हूं, अब मैं आपको लेकर जाता हूं इधर। तो मुझे बताओ क्या बैलेंस शीट में हमें ट्रेड पेबल में ये बताना पड़ेगा कि एमएसएमई के कितने पैसे देने हैं, अदर से कितने देने हैं? The answer is yes. Shaurya कह रहा है सर लेकिन अगर एमएसएमई में 12 महीने से भी अंडर पैसा लिया हो तो, तो शौर्य बताना तो पड़ेगा, बताना तो पड़ेगा, ओके, क्योंकि इस फॉर्मेट में बताना तो पड़ेगा। इनकम टैक्स वालों में उन्होंने कह रखा है कि ड्यू डेट के बाद आपको डिसअलाउ करेंगे, ओके, वहां 45 दिन का टाइम दिया गया है तो वहां पर आपको 45 डेज के बाद टैक्स लगता है, बट हमारे यहाँ पर ऐसा कोई 45 डेज का कॉन्सेप्ट नहीं है। यानी सीधी बात है शौर्य, अगर गरीबों का पैसा रोक रखा है तो आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा, बात खत्म। इसके अंदर कोई इफ एंड बट लगाना नहीं है। हमारी क्लासों में, टैक्स क्लास में लगेंगे कुछ इफ एंड बट, ओके। बाकी ट्रेड पेबल में मुझे कुछ समझाने की आवश्यकता नहीं है, ट्रेड पेबल्स हमारे पास नॉर्मल है। इनमें एक एजिंग शेड्यूल भी बनता है। What is ageing schedule? कि हमको बताना पड़ता है मेरे क्रेडिटर्स की एज क्या है, कि भाई 0 टू 12 मंथ वाले क्रेडिटर्स कितने हैं, 12 टू 24 मंथ वाले कितने हैं, 24 टू 36 मंथ वाले कितने हैं, बियॉन्ड 36 मंथ वाले कितने हैं। That is not needed for exam, इसलिए मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं, बट वैसे वो भी बताना पड़ता है। फिर आ गया मेरे पास अदर करंट लायबिलिटीज। आओ अदर करंट लायबिलिटीज की लिस्ट पर ले जाऊं आपको मैं। <clears throat> ये देखो, ये मुझे ट्रेड पेबल में एजिंग भी बतानी पड़ती है। एजिंग का मतलब क्या होता है, मुझे बताना पड़ेगा कि किसके पैसे कब से रोक रखे हैं, ये भी बताना पड़ता है, बट नॉट फॉर एग्जाम।
अदर करंट लायबिलिटीज पर आ जाओ। आइए अदर करंट लायबिलिटी, बस खत्म, लायबिलिटियां खत्म हो गई तो बैलेंस शीट आधी खत्म हो गई तुम्हारी, लायबिलिटियां खत्म तो बैलेंस शीट आधी खत्म, फिर उसके बाद एसेट्स आ गए बस खाली, और एसेट्स खत्म तो फिर बात ही खत्म, फिर तो सवालों पर आ जाएंगे। <clears throat> पढ़िए जी अदर करंट लायबिलिटी के कुछ एग्जाम्पल, जैसे एक्रूड इंटरेस्ट, कोई चीज बताने की तो नहीं ना, एक्रूड इंटरेस्ट मतलब a kind of interest payable, जिसकी भी ड्यू डेट नहीं आई है बट हमने पे करना है उसको। ओके, आप सरल भाषा में समझ लो कि इंटरेस्ट जो पे करना है मुझको वो यहां पर आएगा। ध्यान देना, एक्रूड इंटरेस्ट बोल रहा हूं यहां पर, ये लोन में आएगा कि यहां आएगा? जो लोन है वो कहां गया? लोन तो बोरिंग में गया, पर उसका जो ब्याज है वो बोरिंग में नहीं गया। ब्याज कहां पर आ गया? Other current liability. Income received in advance, मैंने अभी बैच स्टार्ट नहीं किया लेकिन बच्चों से फीस ले ली, तो ये मेरे पास क्या कहलाएगी? ये कहलाएगी इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। ये मेरी लायबिलिटी है, वो यहां पर आएगी। अनक्लेम्ड या अनपेड डिविडेंड, जो डिविडेंड का पैसा हमने डिक्लेयर कर दिया बट अभी पे नहीं किया, डिक्लेयर कर दिया तो भाई फिर तो आपने विद इन थर्टी डेज पे कर ही देना है, तो अभी आपने पे नहीं किया तो ये आपकी लायबिलिटी है। Share application money for refund, I hope ये बात पहले भी डिस्कस हो चुकी थी कि शेयर एप्लीकेशन मनी जो रिफंड वाली है वो यहां पर आएगी, पेंडिंग अलॉटमेंट ऊपर आ गई। अनपेड मैच्योर्ड डिपॉजिट, ये मैं किसी एग्जांपल के जरिए आपको डिस्कस कर दूंगा सवालों के दौरान। अनपेड मैच्योर्ड डिपॉजिट क्या होते हैं, अभी टेम्परेरीली मैंने इसको गोल कर दिया। ओके, <clears throat> फिर प्रोविजंस में क्या आएगा? प्रोविजन फॉर टैक्स, अगर उसके अंदर कोई एडवांस टैक्स है तो आप ध्यान से देखो क्या लेस करना पड़ेगा, हमें अपने पास इसमें से उसको लेस करना है। Provision for tax less advance tax. Okay, ये आपकी बैलेंस शीट की आइटम्स थी। मुझे एक बार फटाफट से बता दो, <clears throat> मैं इसको यहां से हटा दिया, मुझे फटाफट से बता दो बैलेंस शीट की पूरी आइटम्स एक एक करके, आपके आंसर्स का मुझे इंतजार रहेगा। सबसे पहले इक्विटी एंड लायबिलिटी में शेयर होल्डर फंड की तीन आइटम कौन कौन सी थी? शेयर होल्डर फंड की तीन आइटम कौन कौन सी थी? नंबर वन था, वेरी गुड हर्षित, प्रगति, महक, राशि, सब बच्चे आंसर देंगे, ऋषिका <clears throat> और संजना और मतलब आंसर दे, मैं तो बोलूंगा ही, हिमांशु। <clears throat> तो शेयर कैपिटल। दूसरी आइटम कौन सी है? दूसरी आइटम है रिजर्व्स एंड सरप्लस। तीसरी आइटम कौन सी है? तीसरी है money received against share warrant, जो शेयर वारंट के अगेंस्ट पैसे ले रखे हैं। ये तीन आइटम को जोड़कर क्या बोलते हैं? इन तीनों को जोड़कर बोलते हैं शेयर होल्डर फंड।
दूसरी आइटम कौन सी है शेयर होल्डर फंड के नीचे? शेयर होल्डर फंड के नीचे जो आइटम आती है वो है शेयर एप्लीकेशन मनी। क्या उसके आगे कुछ और लिखना है? हाँ, पेंडिंग अलॉटमेंट, उसकी बात कर रहा हूं मैं। फिर आती है उसमें वही है बस, और अलग से कुछ नहीं है। फिर आता है नॉन करंट लायबिलिटीज, उसके अंदर कौन कौन सी आइटम्स है? नॉन करंट लायबिलिटी में आइटम तो चार हैं, वैसे आपके काम की दो ही हैं उसमें से। तो मुझे फटाफट से बताओ, नेकपाल फोन सुना करो। <clears throat> तो हमारे पास उसमें कौन सी आइटम आती है? उसमें आती है लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स। इसके अलावा और कौन सी आइटम्स आती है? डेफर्ड टैक्स लायबिलिटीज, और आती है लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज, और लास्ट में क्या आता है आपका? लॉन्ग टर्म प्रोविजंस। और करंट लायबिलिटी में क्या क्या आता है? स्टार्टिंग तो यहां भी बोरिंग से होती है। करंट लायबिलिटी में सबसे पहले तो शॉर्ट टर्म बोरिंग्स आती है। फिर कौन आते हैं? ट्रेड पेबल। क्या ट्रेड पेबल के दो भाग करने पड़ते हैं कि एमएसएमई का कितना और अदर्स का कितना। फिर आती है अदर करंट लायबिलिटी, और लास्ट आइटम आती है शॉर्ट टर्म प्रोविजंस। एक कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी भी आती है, वो बैलेंस शीट के बाहर होती है, यानी कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी बैलेंस शीट का भाग नहीं होती। एसेट्स की चर्चा करेंगे, we have a short break, हम ब्रेक के बाद एसेट्स की चर्चा भी आपके साथ करेंगे। ओके, तो आप अब थोड़ा सा 10 मिनट का ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम आपके साथ एसेट्स की चर्चा करेंगे। Okay, we have a short break.
और <clears throat> कॉन्टिंजेंट लायबिलिटी पर हम चर्चा करेंगे, वहाँ डिस्कस करेंगे। और <clears throat> लायबिलिटीज तो शेयर वारंट कभी भी नहीं बनेंगे, पहले वो शेयर वारंट बनेंगे, शेयर वारंट भी इक्विटी है, और वारंट जब कैपिटल बन जाएंगे तो कैपिटल भी इक्विटी है। ओके, तो वो कभी भी नहीं बनेंगे बिकॉज उसमें कभी आउटफ्लो होता ही नहीं है। <clears throat> वेलकम बैक, और हम अब आपके साथ डिस्कशन करने वाले हैं रिलेटिंग टू एसेट्स। अब हमारी अगली चर्चा आ रही है कि एसेट्स का क्या होगा। <clears throat> तो आइए सबसे पहले तो मेरे साथ साथ देखें, ये आपके पास एसेट्स की लिस्ट है। एसेट्स के भी दो भाग हैं, एक हमारे पास नॉन करंट है और उसके बाद बाद में नीचे कौन से हैं, करंट एसेट्स भी हैं। एसेट्स के अंदर सबसे पहली आइटम पढ़िए क्या लिखी हुई है, property, plant, equipment and intangible asset. ये उसका सबसे पहला नाम है, पीपीई एंड इंटेंजिबल एसेट्स। तो ये पीपीई की फुल फॉर्म क्या है, फटाफट से बताओ। पीपीई की फुल फॉर्म क्या है? प्रॉपर्टी, प्लांट एंड इक्विपमेंट। क्या ये पुराने जमाने के फिक्स्ड एसेट्स ही हैं? हाँ। तो अब आजकल ना वर्ड फिक्स्ड एसेट पुराना हो गया, तो वी कॉल इट पीपीई, और इंटेंजिबल्स को हम बोलते हैं इंटेंजिबल एसेट्स। ओके, <clears throat> इसमें भी चार आइटम्स हैं, <clears throat> यानी पीपीई एंड इंटेंजिबल के नीचे भी चार आइटम हैं। पहला है पीपीई, दूसरा है इंटेंजिबल्स, फिर है कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस, और लास्ट में है इंटेंजिबल एसेट्स अंडर डेवलपमेंट। <clears throat> मुझे फटाफट से बता दो कि कौन सी आइटम कौन सी है, फटाफट से बताएंगे। मेरे पास लैंड है, तो ये क्या है? <clears throat> लैंड इज पीपीई। मेरे पास प्लांट एंड मशीनरी है, ये भी पीपीई। मेरे पास फर्नीचर है, <clears throat> ये भी पीपीई। मेरे पास <clears throat> गुडविल है, गुडविल, तो गुडविल इज योर इंटेंजिबल। मेरे पास सॉफ्टवेयर है अंडर डेवलपमेंट, मेरे पास सॉफ्टवेयर है under development. What is under development? मतलब बन रहा है, अभी बना नहीं है, बन रहा है। तो ये क्या है? ये है इनटेंजिबल एसेट अंडर डेवलपमेंट। और बात करते हैं बिल्डिंग अंडर कंस्ट्रक्शन। हम बिल्डिंग बना रहे हैं, अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये क्या चीज है? अगर बिल्डिंग हमारी अंडर कंस्ट्रक्शन है, इसको बोलते हैं सीविप। सीविप यानी कैपिटल WIP। WIP क्या था? ये तो स्टॉक था ना, लेकिन जब इसके आगे वर्ड कैपिटल लग जाता है तो ये स्टॉक नहीं होता। फिर ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है हमारे पास, ये this becomes are basically building under construction या machinery under construction, factory under construction, जिस एसेट जो टेंजिबल एसेट्स हैं उसके अंडर कंस्ट्रक्शन। ये चार आइटम्स हैं। मैं आपको ये बताना चाहता हूं, इन चार में भी आपके काम की सिर्फ दो ही चीजें हैं। कौन कौन सी दो चीजें काम की हैं? <clears throat> जो आपके काम की हैं वो सिर्फ दो ही चीजें हैं। <clears throat> वो कौन कौन सी काम की हैं? Number one <clears throat> PPE, number two intangible asset. ये आपको पूछा नहीं जाएगा, ये आपको पूछा नहीं जाएगा, मीनिंग आपको पता होना चाहिए, इसलिए हमने चारों की चर्चा कर डाली, कोई दिक्कत नहीं है। इसके बारे में एक और भी बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। <clears throat> इनके बारे में, <clears throat> इन चारों के बारे में है, मैं प-, खाली एक को बताऊंगा, चारों पर ऐसा करना होता है। मैं पीपीई की बात करूंगा। <clears throat> पीपीई के अगर हम बात करें <clears throat> तो पीपीई को आप जब शो करते हैं, जब प्रेजेंट करते हैं ना, तो इसको प्रेजेंट करने का एक बड़ा इंपॉर्टेंट एक तरीका है। ये देखें, ये कंपनी है, <clears throat> कंपनी का नाम क्या है फटाफट से देखें। <clears throat> कंपनी का नाम है हमिंग बर्ड एजुकेशन लिमिटेड। आप में से स्कूल में किसी ने ओलंपियाड दिए थे? आपने स्कूल में कभी ओलंपियाड एग्जाम दिए थे? तो जो आपकी जो ओलंपियाड करवाती है इंडिया में कंपनी, दो तीन कंपनियां करवाती हैं वैसे, उसमें से ये एक एक कंपनी है जो ओलंपियाड करवाती है स्कूलों में, ये उसकी बैलेंस शीट है। ओके, इसके प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट में अब ध्यान से देखो, मुझे बताओ इसमें कौन-कौन से <clears throat> प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट है। हाँ नुमान, पीपीई की फुल फॉर्म कहाँ है? ये रही, P P E, property plant and equipment. Okay <clears throat> अच्छा, हमें अपने पास <clears throat> ये इस तरह से प्रेजेंट करना पड़ता है कि आपके पास एसेट्स के नाम लिखो, उनके बारे में बताओ कि उनका ओपनिंग बैलेंस कितना था, एडिशन डिलीशन कितनी हुई, डेप्रीसिएशन कितनी लगी पूरे साल भर में, क्लोजिंग बैलेंस कितना है और नेट बैलेंस क्या बचा। क्या ये चार्ट बनाना जरूरी है? क्या ये चार्ट बनाना जरूरी है? The answer is yes, ये चार्ट बनाना जरूरी है। क्या हम भी क्लास में ये बनाएंगे? The answer is yes. Subhajit, ये बैलेंस शीट नहीं है, नोट्स टू अकाउंट्स है। बैलेंस शीट में तो एक ही आइटम आ गई। बैलेंस शीट में तो क्या था, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट में पीपीई लिख दिया बस हमने, लेकिन उसका जो नोट बनेगा वो ये नोट होगा। Okay, this is the note जो आपको बनाकर दिखाना है। क्या आप किसी और कंपनी का भी देखना चाहते हैं? <clears throat> ये लो, किसी और कंपनी की भी बात करते हैं। <clears throat> किसी और कंपनी के अंदर भी देखो, ये मेरे एक मित्र की कंपनी है, तो मैंने उनसे अप्रूवल ले करके आपको शो कर रहा हूं, ठीक है। <clears throat> सारे बच्चे देखो, तो इनके पास क्या क्या आइटम्स हैं फटाफट से देखो। <clears throat> इनके पास है property plant equipment and intangible assets, ये तो हो गया नॉर्म। शौर्य, पहले आप देखो, पहले ये वाली बात ठीक है Shaurya, property plant equipment and intangible, उसके अंदर बन गया हमारे पास प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट और उसका ये रहा नोट्स। ओके, ये क्या है उसका नोट। तो हमको कौन से नोट में जाकर देखना पड़ेगा? अब मुझे मुझे इसके नोट नंबर दस में जाना है। तो नोट नंबर दस पर आते हैं और देखते हैं नोट नंबर दस में क्या है। <clears throat> ठीक है, तो आपको ऐसे नोट बनाने हैं जिससे आपको आइडिया रहेगा कि अच्छा ठीक है भाई, ये एक्चुअल में प्रेजेंटेशन जो करनी है वो इस प्रकार की होनी चाहिए। तो नोट नंबर दस, नोट नंबर दस, ये रहा नोट नंबर, अरे नोट नंबर दस कहाँ गया? लोग कमाल है, नोट नंबर दस ही इन्होंने गायब कर दिया। <clears throat> तो नोट नंबर दस होना तो चाहिए था, लेकिन इन्होंने दस नंबर नोट लगाया ही नहीं है। चलो छोड़ो, हम किसी और कंपनी में देख लेते हैं। <clears throat> तो हम अपने पास हमिंग बर्ड का ही देख लेते हैं। हमें ये नोट इस तरह से बनाना पड़ता है। शौर्य ने पूछा सर ये ग्रॉस ब्लॉक का क्या मतलब होता है? <clears throat> ग्रॉस ब्लॉक का मतलब है कॉस्ट, कि उस एसेट की कॉस्ट क्या थी। तो ग्रॉस ब्लॉक दिखाना पड़ता है, मतलब कॉस्ट बतानी पड़ती है, माइनस डेप्रिसिएशन करना पड़ता है, और फिर उसके बाद हमको नेट ब्लॉक यानी कि डब्ल्यूडीवी बतानी पड़ती है। तो रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट ये है हमारी उसके अंदर कि आपको अपने पास इस प्रकार से प्रेजेंट करना है। तो मैं जब क्वेश्चंस कराऊंगा ना, ये करके दिखाऊंगा कि हम कैसे प्रेजेंट करते हैं, तो फॉर द टाइमिंग आप अपने पास देख लें, अगर आपको देखना हो तो अपने नोट्स में देख लें। <clears throat> हमें अपने पास क्या-क्या चीज बतानी है पीपीई के बारे में, हमें पीपीई के बारे में उसकी कॉस्ट बतानी है, जिसे आप शौर्य ग्रॉस ब्लॉक बोलते हैं। हमें उसकी एक्यूमुलेटेड डेप्शन बतानी है, हमें उसका चार्ट बनाना है, चार्ट को रिको स्टेटमेंट बोलते हैं, जिस चार्ट में ओपनिंग बैलेंस भी होगा, एडिशन भी होगी, डिलीशन भी होगी, क्लोजिंग बैलेंस भी होगा, डेप्रिसिएशन भी होगी, ओपनिंग भी होगा। ये पूरी डिटेल आपको देनी पड़ेगी। तो हम जब क्लास में क्वेश्चन करेंगे तो हम करके दिखाएंगे। ओके, हमें उन्हें क्लासिफाई भी करना पड़ेगा कि इसमें से लैंड कितनी है, बिल्डिंग कितनी है, प्लांट एंड इक्विपमेंट कितना है, फर्नीचर कितना है, फिटिंग कितनी है, व्हीकल कितने हैं, ऑफिस इक्विपमेंट कितने हैं, लीज्ड एसेट कितने हैं। तो जो भी डिटेल्स हैं आपको साथ में बतानी पड़ेंगी। अगर आपने कोई एसेट हेल्ड फॉर सेल रखा है तो क्योंकि वो आपने बेच देना है तो वो आपका बेसिकली करंट एसेट होता है, तो उसको हम करंट एसेट के अंदर शो करते हैं। पीपी के बारे में जो ही आपने बात लिखी है, सब कुछ यही बात इनटेंजिबल पर भी लगती है, बस उसके एग्जाम्पल्स अलग हैं, जैसे goodwill, brand, software, titles, mining rights, ये सब इनटेंजिबल के एग्जाम्पल्स हैं। तो हम जब सवाल करेंगे तो इसके अंदर आपको और एक कोई कोई आइटम, वैसे तो ब्रांड आपको पता ही होना चाहिए, ब्रांड क्या होता है, सॉफ्टवेयर आपको पता होना चाहिए, टाइटल, मुझे कोई टाइटल बताओ, <clears throat> टाइम्स ऑफ इंडिया, ये टाइम्स ऑफ इंडिया क्या है, टाइटल, तो नाम ही एसेट है। ये टाइटल बिकते भी हैं, आपको मालूम है, ये टाइटल भी बिक जाते हैं, तो ये बेसिकली टाइटल्स भी आपका इनटेंजिबल एसेट्स हैं। माइनिंग राइट क्या होती है, खदानों के राइट्स होते हैं कि आपने खदान से कुछ माल निकाल सकते हो, उसके राइट्स हैं ये। इनमें भी हमें रिकंसिलेशन देनी पड़ती है, एक इसका भी रिकंसिलेशन का चार्ट बनता है, जैसे आप पहले बनाते थे वैसे ही है। सुभाजीत बोल रहे हैं ट्रेडमार्क्स भी आएंगे, the answer is yes, trademarks भी इसमें आएंगे। ओके, एसेट्स के अंदर ही हमारे पास अगर हम और आगे चलें तो एसेट्स में हमारे पास कौन है, non current investment. The next item is non current investment.
इन्वेस्टमेंट दो तरह की हो गई, एक कौन सी हो गई करंट और एक हो गई नॉन करंट इन्वेस्टमेंट्स। तो जो भी आपकी इन्वेस्टमेंट है जो मोर देन ट्वेल्व मंथ वाली है वो सब कहां जाएंगी? जो इन्वेस्टमेंट मोर देन ट्वेल्व मंथ वाली है वो नॉन करंट हो गई, और बाकी सब इन्वेस्टमेंट कौन सी होंगी? करंट इन्वेस्टमेंट्स, वो हमारे करंट एसेट्स में आएंगी। हमें इन्वेस्टमेंट जहां भी कर रखी है आपको उसकी पूरी लिस्ट देनी पड़ती है कि जो भी आपके पास आइटम्स हैं आपको बताने पड़ते हैं जहां भी कर रखी है। वैसे आप बताओ आप कहां कहां इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, इन्वेस्टमेंट कहां कहां कर सकते हो? लैंड में कर सकते हो, सॉरी आप शेयर्स में कर सकते हो, आप म्यूचुअल फंड में कर सकते हो, आप बॉन्ड में कर सकते हो, <clears throat> ये नहीं आप बहुत जगह पर कर सकते हो। तो ये सब उसके एग्जाम्पल लिखे हैं। आप लैंड में इन्वेस्टमेंट करते हो तो उसका नाम होता है इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी। ध्यान देना, ये लैंड एंड बिल्डिंग कौन सी है? जो इन्वेस्टमेंट की है। अच्छा, अगर लैंड एंड बिल्डिंग यूज के लिए रखी हुई है तो क्या वो इन्वेस्टमेंट कहलाएगी या पीपी कहलाएगा? अगर ये यूज के लिए है, अगर आपने लैंड एंड बिल्डिंग रखी हुई है यूज के लिए तो आपका पीपीई है, लेकिन आपने यूज के लिए नहीं रखी हुई है, आपने इन्वेस्टमेंट के लिए रखी हुई है, पर रखी पड़ी है तो that is basically investment property. Investment in equity shares, आप में से कुछ बच्चे हो सकता है इन्वेस्ट करते हो। Investment in preference shares, investment in government bonds, sovereign gold bond एक बच्चा लिख रहा था। Investment in debentures, mutual fund, investment in partnership firms, ये नहीं, ये सब आपकी इन्वेस्टमेंट्स हैं, आपको इनकी डिटेल देनी पड़ती है। इनके बारे में भी आपको क्या बताना होता है, उनकी वैल्यू बतानी है कि आपने वैल्यू कैसे निकाली, कॉस्ट और fair value whichever is lower आपने ऐसे निकाली या किसी और प्रकार से निकाली, और कोटेड है कि अनकोटेड है आपको बताना पड़ेगा। कोटेड अनकोटेड का मतलब होता है, कोटेड का मतलब है इसका प्राइस मार्केट में अवेलेबल है, उसे बोलते हैं कोटेड, वो लिस्ट होता है कहीं पर जिससे हम उसका प्राइस निकाल सकते हैं, that is called quoted. और अनकोटेड क्या होता है, जिसका प्राइस मार्केट में खुला हुआ नहीं है, वो नेगोशिएट करके पता चलेगा उसका प्राइस क्या है। ओके, तो जैसे रिलायंस के शेयर का प्राइस गूगल करो मिल जाएगा, वो लिस्टेड है। लेकिन आप अगर मान लीजिए अमिताभ बच्चन का <clears throat> कंपनी के शेयर की बात करें कि अमिताभ बच्चन की भी कोई घर की कंपनी है, उसके शेयर का भाव देखें, वो नहीं पता चलेगा, वो अनलिस्टेड है। ओके, तो जरूरी नहीं है हर चीज लिस्टेड हो, कुछ चीजें अनलिस्टेड भी होती हैं। <clears throat> हमें ये सब चीजें बतानी पड़ेंगी। अगर कोई प्रोविजन बना रखी है आपने डिक्लाइन की तो आपको माइनस करनी पड़ेगी। जो भी एसेट्स की प्रोविजंस होती हैं वो आपको सारी की सारी माइनस करके दिखानी है। <clears throat> Long term loans and advances, तो ये लॉन्ग टर्म है और ये लोन्स एंड एडवांसेस हैं जो हमने कोई लॉन्ग टर्म के लोन दे रखे हैं। जैसे हमने भी तो लोगों को लोन दे रखे हो, हो सकता है रिश्तेदारों को लोन दे रखे हैं, हो सकता है हमने कोई एडवांस दे रखा है, हो सकता है हमने कोई सिक्योरिटी डिपॉजिट दे रखा है। <clears throat> हालांकि सिक्योरिटी डिपॉजिट को हम यहां नहीं लिखेंगे, तो हम अपने पास जो भी एडवांसेस हैं वो सारे के सारे लोन्स एंड एडवांसेस यहां पर मेंशन कर देंगे। यहां पर भी मुझे डिटेल बतानी पड़ेगी कि वो सिक्योर्ड हैं या अनसिक्योर्ड हैं, और मुझे यहां पर भी अपने पास पूरे के पूरी डिस्क्रिप्शन देनी पड़ती है कि एडवांस किस चीज का दिया हुआ है आपने अपने पास, ठीक है। आमतौर पे ये आइटम आपके पास मिलेगी नहीं, यानी ये एग्जाम के लिए रेलेवेंट नहीं है। <clears throat> फिर आते हैं हमारे पास अदर नॉन करंट एसेट्स, ये बाकी के नॉन करंट एसेट्स हैं। <clears throat> जैसे आपने कोई डेटर से पैसा लेना है, और ये डेटर कौन से हैं, लंबे डेटर हैं। तो डेटर आमतौर पे क्या होते हैं, डेटर आमतौर पे करंट एसेट होते हैं, लेकिन क्या कभी डेटर लॉन्ग टर्म भी हो सकते हैं? हाँ हो सकते हैं। अगर डेटर कोई लॉन्ग टर्म होंगे तो वो भी आपको यहां पर देने पड़ेंगे। सिक्योरिटी डिपॉजिट हमने कहा उसको हम एडवांसेस में नहीं दिखाते, यहां पर दिखाते हैं। कुछ लोग उसको एडवांसेस के अंदर भी दिखाते हैं, वो भी एक करेक्ट वर्जन होता है। हमें इनकी भी एजिंग बतानी पड़ती है, गुड डाउटफुल बताना पड़ता है और सिक्योर्ड बताना पड़ता है। मैं इस बारे में भी बात और नहीं करना चाहता क्योंकि मुझे इस पर ना थोड़ा समय ज्यादा चाहिए, तो मैं अभी इस बारे में और चर्चा नहीं करने वाला हूं। तो मैं अपने पास क्या करूंगा, <clears throat> मेरी बैलेंस शीट लगभग खत्म हो गई है, <clears throat> सिर्फ कुछ आइटम दो चार बची हैं और बाकी मोस्टली आइटम्स हमारे पास खत्म हो गई हैं। तो हम अब क्या करेंगे, हम ना नेक्स्ट क्लास में पहले इन सब की मंडे को, हमारी नेक्स्ट क्लास मंडे को आ रही है, तो मंडे को हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक रिवीजन करेंगे। ओके, मंडे को हम सबसे पहले एक शॉर्ट वीडियो बना करके सारा का सारा रिवाइज कर लेंगे अभी तक का, यानी जितना भी पार्ट होगा वो सारा का सारा तैयार दोबारा से याद हो जाएगा। फॉलोड बाय दैट, हाँ हिमांशी मंडे से फिर रेगुलर क्लासेस हैं, तो मंडे से हम अपना नॉर्मल क्लासेस चलेंगे। तो वो रिवाइज करने के बाद और ये बैलेंस शीट की छोटी-छोटी बातें डिस्कस करने के बाद फिर मैं आपके पास क्वेश्चंस पर आ जाऊंगा। हमारी क्लासेस वहां से ऑफिशियली स्टार्ट हो जाएंगी। आ, मंडे को मेरे पास किताब भी आ जाएगी, ठीक है, मेरे पास किताब आ जाएगी, आप लोगों के पास किताब आने में फिर भी दो चार दिन लग जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, मंडे को अपनी क्लास तो अब स्टार्ट कर ही देंगे उसके बाद मंडे से। तो इसका मतलब मैं थोड़ा सा आपको एडजस्ट करने को बोलूंगा कि दो चार दिन आपको मैं जो होमवर्क दूंगा वो मोबाइल पर आप अपना क्वेश्चन देख करके सॉल्व कर लेना। दो चार दिन तब तक किताबें आपको मिल रही होंगी। तो इन दैट सिचुएशन क्या है कि आपका होमवर्क भी कंटिन्यू स्टार्ट हो जाएगा। <clears throat> एक रजिस्टर हम लोग देते हैं।
वो रजिस्टर आपके पास अभी आएगा, अभी मिला नहीं है। तो मैं आपको दिखा दूं वो रजिस्टर कौन सा है। ये देखें, एक इस तरह से रजिस्टर मिलेगा आपको। ये रजिस्टर जो है, इसका जो साइज है, इसका जो साइज है वो वही वाला साइज है जो एग्जाम की कॉपीज का साइज होता है, ठीक है। तो आपको जो भी मैं कहूंगा ना लिखने के लिए, आपको इस पर लिखना है। अभी चूंकि आपको रजिस्टर ये मिला नहीं है, तो मैं आपसे कहूंगा कि आप कोई भी रजिस्टर आप बाजार से खरीद लें, उस रजिस्टर को चालू कर लें। तो मंडे से आपके पास एक रजिस्टर होना चाहिए। तो मंडे को मैं आपको ना ये इंस्ट्रक्शन दिया करूंगा कि अब आप लिखें, तो आपने वो बात जरूर लिखनी है। अगर मैंने आपको लिखने को नहीं कहा और आप लिखना चाहें तो आप एक ना पेंसिल रख लेना अपने पास, कि जो भी आलतू फालतू बात आपको लग रहा है लिखने की तो वो फटाफट पेंसिल से लिख दी, और जैसे ही मैंने कहा कि नहीं नहीं बेटा इसे लिखें तो उसे पेन से लिख दिया। होमवर्क भी उसी रजिस्टर में करना है, रजिस्टर होमवर्क का अलग नहीं बनाना है। यानी जो आपका एक रजिस्टर होगा उसी में ही होमवर्क होगा, उसी में ही सब काम होगा। ओके, तो आप उस रजिस्टर में होमवर्क करेंगे। अगले दिन जब मैं आऊंगा तो आपको वो चेक करवाऊंगा। <clears throat> हाँ, सुभाजीत कह रहे हैं सर ये रजिस्टर तो खत्म हो जाएगा, तो एक से बाकी रजिस्टर मार्केट से आप देख लीजिएगा, वो मोटे मोटे रजिस्टर तो वैसे ही होते हैं, तो आप वहां से भी ये ले लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। ये थोड़ा सा बस साइज जो है इसका ना हमने बिल्कुल वैसा ही रखा हुआ है लुक एंड फील के लिए, तो ये लुक एंड फील सिमिलर है, इसका मतलब इसका लुक एंड फील सिमिलर है। बाकी अदरवाइज तो रजिस्टर कोई भी यूज कर लेंगे तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। वो मैं बताऊंगा ये क्यों दिया हमने रजिस्टर, जो कोई सवाल करेंगे तो बताऊंगा कि ये रजिस्टर का क्या यूज है। <clears throat> जब हम बैलेंस शीट पी एंड एल बनाएंगे तो क्या रूलर लाइन से बनाना पड़ेगा होमवर्क करने के लिए? The answer is yes. मैं रूलर का इस्तेमाल नहीं करूंगा, बट आप लोग अपने पास एक रूलर रखेंगे और रूलर से आप अपने पास को क्वेश्चंस की लाइनें बनाएंगे। ओके, तो हम मंडे से अपने पास अपनी क्लासेस ऑफिशियली स्टार्ट कर देंगे और मैं चाहूंगा कि आप अपने पास रजिस्टर लेकर बैठें, पेंसिल लेकर बैठें, कॉपी लेकर के बैठें। किताब आपके पास तब भी नहीं होगी, I am sorry for that. किताबें आपके पास उस दिन हम आपको पीडीएफ आपके पास ऑलरेडी है, आप मोबाइल से सवाल कर लीजिएगा। तो मंडे तक आपके पास किताबें आपके रवाना हो चुकी होंगी, तो फिर जो समय लगना है वो सिर्फ और सिर्फ ऑन द वे दो चार पांच दिन जो लगेंगे वही लगेंगे, बाकी कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। हाँ भारतेंदु। <clears throat> आ, अब्दुल, पर्पस ऑफ रजिस्टर क्या है शॉर्ट में कहें तो कि बच्चे को बैलेंस शीट में कितनी स्पेस लगती है, पी एंड एल में कितनी स्पेस लगती है, तो अगर उसे पता हो कि ये साइज है रजिस्टर का, इसमें मुझे फिट करना है, जैसे भी हम बना रहे थे फिक्स एसेट का चार्ट, देखा था ना वो चार्ट कितना बड़ा है, तो आपको ना अभी आदत पड़ जाएगी कि ऐसे करके चार्ट बनाना चाहिए कि ऐसे करके चार्ट बनाना चाहिए, हमें कौन सी जगह यूज करनी है, कितनी स्पेस यूज कर सकते हैं कितनी नहीं। तो मैं आपको एग्जाम के एंगल से एक रजिस्टर भी भर लोगे तो समझ में आ जाएगी, बाकी कुछ भी रजिस्टर यूज करते रहो तो आपको इससे पता चल जाएगा कि एग्जाम में ऐसी कॉपी मिलेगी, उसमें बस ऐसी ही शीट्स होंगी, 24 शीट्स होंगी उसके अंदर, ये सेम क्वालिटी की शीट्स होंगी। तो आपको उन 24 शीट के अंदर इस तरह के स्पेस को कैसे भरना है, वो पर्पस वही है। आई होप आपको समझ में आ गया उसका पर्पस क्या है। आपको थोड़ा एक्सपीरियंस करवाना है एग्जामिनेशन शीट का, ये एग्जामिनेशन शीट के रजिस्टर है और कुछ नहीं है। ओके, हालांकि उसका साइज जो एक साधारण रजिस्टर होता है उस जैसा है, लेकिन उसके अंदर की लाइनें के जो साइज है वो अलग-अलग होता है। ओके, जो लाइंस होती हैं या जो पेपर क्वालिटी है या जो रोज एंड कॉलम्स हैं वो उस तरह की है कि आपको दिक्कत ना हो। ओके, तो with that I am just concluding today's class. Monday को हम लोग अपने पास क्वेरी सबसे पहले स्टार्ट करेंगे रिवीजन से, और रिवीजन के दौरान जो कोई पॉइंट्स होंगे तो आप मुझसे पूछ सकते हैं शीतल। फिर उसके अलावा <clears throat> हम आपको अपनी क्लास स्टार्ट करा देंगे और मंडे से हमारी क्लासेस डेली होंगी अदर देन संडे। ओके, तो आई होप मंडे से आप लोग अपने पास नॉर्मल रूटीन में मॉर्निंग में क्लास में आएंगे। ठीक है, thank you very much and bye bye. <clears throat>